Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं अभिषेक कुमार। Magnet Brains अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कंप्लीट एनसीईआरटी बुक, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर और बेस्ट पब्लिशर्स की बुक आपको कंप्लीट थ्योरी और सॉल्यूशंस के साथ प्रोवाइड करते हैं। एक अकेला ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपको एनटीएसई एग्जाम और ओलंपिक एग्जाम्स की भी तैयारी करा रहा है। 100% फ्री एजुकेशन, कोई कूपन कोड अप्लाई नहीं करना और किसी भी तरह की कोई सब्सक्रिप्शन फीस आपको यहाँ पे नहीं करनी है। अगर आप चाहते हैं कि आपको mock test papers hard copy और E-book रूप में प्रोवाइड हो जाए तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके फॉर्म फिलअप कर दीजिए। Magnet Brains की टीम आपसे कांटेक्ट करके आपको ये हार्ड कॉपीज और E-बुक्स भी प्रोवाइड कर देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इस वीडियो में मैं कवर कर रहा हूं class 7 स्टूडेंट्स आपके लिए mock test paper number 7। Again एक बहुत अच्छा पेपर जहां पे आपने 29 questions देखे। तो अब ये 29 questions के हम इंस्ट्रक्शंस को देख लेते हैं कि इन 29 questions को हमने चार सेक्शंस में डिवाइड किया है, section A, section B, section C and section D. तो ये चार सेक्शन में हमने इन सेक्शंस में जो इस पेपर को डिवाइड किया हुआ है। जो सेक्शन ए है यहाँ पे हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का है, सेक्शन बी में हर एक क्वेश्चन जो है वो 4 मार्क्स का है। अब यहाँ 4 मार्क्स का सेक्शन बी जो है इनमें भी सब पार्ट्स हैं, तो तीन ही क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 12, 13 एंड 14। सेक्शन सी जो है ये 3 मार्क्स का हर एक क्वेश्चन है और सेक्शन डी में हर एक क्वेश्चन जो है वो 5 मार्क्स का है। तो टोटल 29 क्वेश्चंस जिनको सॉल्व करने के लिए आपको 3 घंटे दिए गए हैं और जो टाइम अलॉट है क्योंकि वो 3 घंटे हैं और मार्क्स पेपर के हैं वो 80 मार्क्स, तो आपको कोशिश करना है कि इस पेपर को इसी लिमिट से पहले सॉल्व करें। क्लियर है? तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस पेपर को। तो पहला सवाल एमसीक्यू वैरायटी से ये रहा आप लोगों के सामने। कह रहा है कि आप बताइए the addition of minus four and minus six is equal to, और मैक्सिमम स्टूडेंट यहाँ कंफ्यूज रहते हैं। मैं आपसे कहूंगा कि थ्योरी लेक्चर को बहुत अच्छे से पढ़ो। यहाँ पे चैप्टर जो इंटीजर्स है वहां पे आपको समझाया गया है कि माइनस फोर जो है ये माइनस फोर एक नेगेटिव इंटीजर है और माइनस सिक्स जो है ये अगेन एक नेगेटिव इंटीजर है। तो माइनस फोर और माइनस सिक्स ये दोनों नेगेटिव इंटीजर्स हैं जिनको आपको ऐड करना है। The addition of minus four and minus six is equal to what? तो यहां पर मैं कहूंगा कि नेगेटिव इंटीजर जब ऐड होता है नेगेटिव इंटीजर के साथ, तो सिंबल क्योंकि दोनों इंटीजर्स के सिमिलर है और आप ऐड कर रहे हो तो 4 को 6 के साथ ऐड कर दीजिए, नंबर ऐड होगा बट सिंबल उनका वही कॉमन सिंबल यहां पर आएगा और ये हो जाएगा माइनस टेन। क्लियर है? तो इस क्वेश्चन का जो क्वेश्चन नंबर 1 था एमसीक्यू वैरायटी में, यहां पे इसका आंसर है सी ऑप्शन माइनस टेन। इतना आसान सवाल। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 2 कह रहा है एक इक्वेशन आपको हम दे देते हैं, m by four is equals to two. आप बताइए यहां पर m की वैल्यू क्या है? ऐसी क्या चीज m की जगह डालूं कि उसको जब मैं फोर से डिवाइड करूंगा तो टू आएगा। अब देखो m का रिलेशन इस फोर के साथ डिवीजन है, ये फोर जब टू के पास जाएगा तो ये टू के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये m की वैल्यू देगा एट। कौन सा एट? तो पॉजिटिव इंटीजर एट। क्लियर है? मैं कहूंगा यहां पे D option is the right option. Clear? चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री वॉच करिएगा। Question number three again MCQ variety में एक जो लाइन सेगमेंट होती है उसके कितने एंड पॉइंट्स होते हैं। लाइन क्या होती है? तो लाइन का मतलब यहां पर जब दोनों साइड पे मैं एरो अप्लाई कर दूंगा तो ये लाइन है। इस लाइन को मैं सेगमेंट तब बोलूंगा जब इस लाइन में से कोई एक पर्टिकुलर पार्ट को मैं पिक करूंगा। मतलब a part of a line is known as a line segment. Segment word का मतलब है मेजर्ड पार्ट, और हमेशा मेजर्ड पार्ट में दो एंड पॉइंट्स होते हैं, एक एंड पॉइंट ये और एक एंड पॉइंट ये। तो ये जब एंड पॉइंट फिक्स कर दिए जाते हैं तब हम कहते हैं कि लाइन यहीं से चालू हुई है और यहां पे आके खत्म हो गई। ठीक है, तो एंड पॉइंट दो है, टू एंड पॉइंट्स मेरा जवाब होगा। अगेन मैं कहूंगा यहां पे डी ऑप्शन आएगा टू। क्लियर है? तो ये था आपका क्वेश्चन नंबर थ्री। मूव करिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ कह रहा है the place value of two in decimal number. आपके पास एक डेसिमल नंबर है, नंबर है 86.126 और प्लेस वैल्यू, तो देखिए ये वाला जो सिक्स है ये टेंस प्लेस, ये यूनिट्स प्लेस पर है, ठीक है, और ये जो एट है, ये एट जो है ये टेंस प्लेस पे है। आपको सिखाया गया है चैप्टर फ्रैक्शंस एंड डेसिमल्स में कि डेसिमल के बाद वाली जो प्लेसेस होती हैं वहां पे जस्ट बाद वाली प्लेस को हम कहते हैं टेंथ प्लेस। इस प्लेस को हम कहेंगे ये टेंथ प्लेस है, और इसके बाद वाली जो प्लेस है इसको हम कहेंगे ये हंड्रेड्थ प्लेस है। कौन सी प्लेस है? हंड्रेड्थ प्लेस, टी एच एस जुड़ जाता है डेसिमल के बाद। तो tenth place, hundredth place, thousandth place, तो यहां पे हंड्रेड्थ सी ऑप्शन मेरा जवाब आएगा। क्लियर है? तो यहां पर यूनिट प्लेस डेसिमल से लगी हुई होती है लेफ्ट हैंड साइड पे, राइट हैंड साइड पे लगी हुई प्लेस को हम टेंथ प्लेस कहते हैं।
तो मैक्सिमम स्टूडेंट यहाँ पे भी कंफ्यूज रहते हैं कि सर ये तो यूनिट प्लेस होनी चाहिए थी। ऐसा नहीं है, ये यूनिट प्लेस नहीं होती है। आपको थ्योरी लेक्चर में बहुत अच्छे से मैंने समझाया है। क्लियर? चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की जगह। तो क्वेश्चन नंबर फाइव क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि आपको एक डाटा दिया है, इस डाटा का मोड बताइए। जब भी आपको गिवन डाटा का मोड निकालना है तो मोड निकालने के लिए आप जो पहला स्टेप करते हो वो है अरेंजमेंट। अरेंजमेंट और अरेंजमेंट जब भी आप करेंगे, चाहे वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में करें चाहे डिक्रीजिंग ऑर्डर में, अरेंजमेंट करना जरूरी है। क्लियर? तो यहाँ पे इसको कर लेते हैं अरेंज। देखिए सबसे छोटा नंबर मुझे यहाँ पे दिख रहा है सिक्सटीन, ठीक है, और सिक्सटीन से छोटा नंबर नहीं दिख रहा तो मैं लिख लेता हूँ सिक्सटीन। तो ये रहा सिक्सटीन, ये रहा सिक्सटीन, ठीक है। अगेन कोई और सिक्सटीन है तो नहीं, सिक्सटीन नहीं है। अगेन सिक्सटीन के बाद सेवनटीन नहीं है, एटीन है, तो एटीन, ये रहा एटीन, ये रहा एटीन। क्लियर है? तो दो सिक्सटीन थे और कोई सिक्सटीन नहीं था, दो एटीन है और कोई एटीन नहीं है, ठीक है। अब एटीन के बाद नाइनटीन नहीं है, ट्वेंटी है। अगेन ट्वेंटी आप देखिए टू टाइम्स है, ये रहा ट्वेंटी, ये रहा ट्वेंटी। अब ट्वेंटी के बाद है ट्वेंटी वन, तो ये रहा ट्वेंटी वन। क्लियर? और कोई ट्वेंटी वन नहीं है। फिर ट्वेंटी टू नहीं है, ट्वेंटी थ्री नहीं है, ट्वेंटी थ्री है, यस ट्वेंटी थ्री है एक बार, तो ट्वेंटी थ्री लिख लिया। ट्वेंटी फोर अगेन यहाँ पे टू टाइम्स है, तो ये रहा ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर, ठीक है, और कोई ट्वेंटी फोर नहीं है, डन। और ट्वेंटी सिक्स, तो ट्वेंटी सिक्स यहाँ पर दो टाइम, ये रहा ट्वेंटी सिक्स और ये रहा ट्वेंटी सिक्स। अब एक ट्वेंटी सिक्स और है, तो ये रहा ट्वेंटी सिक्स। क्लियर? तो यहाँ पे अरेंज कर लिया मैंने डाटा को। अब आपको ये नोटिस करना है कि वो कौन सी ऑब्जर्वेशन है जो नंबर ऑफ टाइम जिसकी फ्रीक्वेंसी ज्यादा है। तो यहाँ पे देखिए सिक्सटीन टू टाइम्स आया, एटीन टू टाइम्स आया, ट्वेंटी टू टाइम्स आया, twenty one, twenty three, twenty four two times दिख रहा है, ट्वेंटी सिक्स जो है वो थ्री टाइम्स दिख रहा है। मैं कहूंगा इस केस में कि जो मोड है वो ट्वेंटी सिक्स है, क्योंकि ट्वेंटी सिक्स की जो फ्रीक्वेंसी है वो बाकी सबसे ज्यादा है। क्लियर? तो इसका आंसर है मोड इज ट्वेंटी सिक्स, आपका डी ऑप्शन। पूरी उम्मीद करता हूं यहां तक आपको ये पांच क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ आ गए होंगे। एमसीक्यू वैरायटी, एक एक मार्क्स का एक क्वेश्चन, आपके पांच मार्क्स हो गए हैं पक्के। चलिए मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है the product of 25 multiplied with minus fifteen multiplied with minus four multiplied with minus two is equal to what. देखिए प्रोडक्ट करना तो आसान है, लेकिन कैसे करें ये थोड़ा सा हमें पता होना चाहिए। जब भी इस तरीके का प्रोडक्ट आता है तो आपको सबसे पहले तो आप देखिए कहीं पे आप क्या कुछ अरेंज करके राउंड फिगर निकाल सकते हैं। तो आप देखेंगे जब मैं 25 को 2 से मल्टीप्लाई करूंगा तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं 25 मल्टीप्लाइड विद नेगेटिव 2। भाई ये सारी टर्म्स आपस में मल्टीप्लाई हो रही है ना, ये जितनी भी वैल्यूज हैं ये सब आपस में मल्टीप्लाई हो रही हैं, चार वैल्यूज दी हैं, तो मैं अरेंज भी तो कर सकता हूं। ये मुझे कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी सिखाती है कि आप अरेंजमेंट भी कर सकते हैं। और इन दोनों को मैं साथ लिख देता हूं, तो ये हो जाएगा minus fifteen multiplied with minus four. Clear? इन दोनों का आंसर आएगा नेगेटिव फिफ्टी। क्लियर? क्यों भाई? Plus into minus is minus. Clear? तो इन दोनों का आंसर आएगा माइनस फिफ्टी और इन दोनों का आंसर आएगा positive. Positive, negative multiplied with negative is positive. और फोर इंटू फाइव इज ट्वेंटी का जीरो टू कैरी सिक्सटी। अब आप देखिए minus multiplied with plus will give you minus, fifty multiplied with sixty will give you three thousand. Clear? तो यहां पे ये आया नेगेटिव थ्री थाउजेंड। ऑप्शन में अगर आप देखेंगे तो सी ऑप्शन हमें यहां नजर आ रहा है। तो इसी प्रकार से छह क्वेश्चन आपने कर लिए हैं सॉल्व। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंथ क्या कह रहा है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स के बाद हम मूव कर रहे हैं question number seventh. 15 kilometre is less from this kilometre by what? तो ये कह रहा है कि अगर 24.62 किलोमीटर मैं आपको बोलता हूं तो इससे ये 15 किलोमीटर कितना कम है, तो कुल मिला के ये 15 किलोमीटर और इन दोनों के बीच में डिफरेंस निकालना चाह रहा है। देखो 24 ये जो होल होल वैल्यू कहलाती है, इसके बाद डेसिमल, ये डेसिमल वाला नंबर है, तो 24 इसका होल पार्ट कहलाएगा, 15 इसका होल पार्ट कहेगा, तो 24 बड़ी वैल्यू है, ठीक है, 15 से बड़ा है 24। मैं कहूंगा 24.62 में से 24.62 में से आप माइनस कर दीजिए 15.00 को, तो आपका आंसर आएगा 0.62 यहाँ पर, और 14 में से 5 गए तो यहाँ आएगा 9 और यहाँ पे हो जाएगा शून्य, तो ये आ जाएगा 9.62 पॉजिटिव। तो 9.62 किलोमीटर का डिफरेंस है इन दोनों के बीच में। आंसर है सी। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर एट्थ देखते हैं, बोर्ड कर लेते हैं क्लियर। क्वेश्चन नंबर एट्थ कह रहा है x की वैल्यू बताइए इस फिगर के अंदर। What is the value of x? Figure देख लेते हैं। अब आप देखेंगे यहां पे एक ट्रायंगल दिख रहा है और इस ट्रायंगल का नाम है एबीसी। इस ट्रायंगल के अंदर मुझे ये जो सिंबल दिख रहा है, ये एक सिंबल है, ये सिंबल मुझे ये बता रहा है कि ये जो ट्रायंगल है ये एक राइट एंगल्ड ट्रायंगल है, ए पे बी पे 90 डिग्री का एंगल बना है। अब तो यहाँ ये सिंबल बता रहा है कि ये एंगल 90 डिग्री है, ये एंगल 40 डिग्री है, आपको x बताना है। तो मैं बोलूंगा using angle sum property of a triangle, angle sum property, angle sum property of triangle, तो ये आपकी हो जाएगी 40 प्लस 90 प्लस x, तीनों का सम आ जाएगा 180 डिग्री। तो 40 plus 90 is 130 plus x which is equals to 180, और x की वैल्यू आएगी 180 में से आप 130 को माइनस कर दीजिए, x की वैल्यू आएगी 50 डिग्री। दैट मीन्स x आपका निकल के आ गया जब आपने एंगल सम प्रॉपर्टी का यूज किया। Angle sum property of a triangle कहती है तीनों एंगल का सम 180 डिग्री होगा। D option is the right option. Clear है? तो यहां पर आपने क्वेश्चन नंबर 8 एमसीक्यू वेराइटी जो कि सेक्शन ए से था, आपने इसको भी कर लिया है खत्म। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 9 क्या कह रहा है, तो चलिए क्वेश्चन नंबर 9 देखते हैं। The median of the data, median मतलब मिडिल वैल्यू के बारे में बात हो रही है। मीडियन के केस में भी मैं आपसे कहूंगा जो भी आपको डाटा दिया है उस डाटा को पहले अरेंज कर लो। तो सबसे छोटी वैल्यू दिख रही है 9, उसके बाद 10, फिर 11, फिर 12, फिर 13, उसके बाद दिया है 14, 15 नहीं दिया, दिया है 16। तो कितनी ऑब्जर्वेशंस है? 2 2 4 5 6 7, 2 2 4 5 6 7। जब दी हुई ऑब्जर्वेशंस ऑड वैल्यू आती है तब एकदम सेंटर वैल्यू आपका जवाब होगा। तो यहां पे देखिएगा ये तीन ऑब्जर्वेशन, ये तीन ऑब्जर्वेशन, 12 एकदम सेंटर में लिखा है। मैं कहूंगा इसकी जो वैल्यू है वो मीडियन मेरा आएगा 12। क्लियर? यहां पे आंसर बी है। क्लियर? ये एक तरीका, अगर ऑब्जर्वेशन ज्यादा आ गई तो उस केस में आपको फॉर्मूला यूज करना है n plus one divided by two. और ये फॉर्मूला अगर यहां लगा देता हूं, देखना टोटल ऑब्जर्वेशन n क्या है, n is the total number of observations, तो वो है 7। मैं कहूंगा 7 प्लस 1 अपॉन 2 और ये आ जाएगा 8 बाई 2। 8 बाई 2 का मतलब है 4, और इसको बोलने का तरीका है fourth observation, fourth observation in the arrangement.
इस पूरी ऑब्जर्वेशन के अंदर ये जितनी आपने डाटा लिखा है, जितनी ऑब्जर्वेशंस लिखी हैं, अगर इनको अरेंज कर दिया तो आगे से फोर्थ ऑब्जर्वेशन की वैल्यू आपका आंसर है। तो यहाँ पे देखिए एक दो तीन चार, ये रही आपकी फोर्थ ऑब्जर्वेशन ट्वेल्व। तो हम कहेंगे twelve is the median, twelve is median. Clear है? तो दोनों तरीके आपको बता दिए। अगर डाटा बड़ा है तब क्या करना है, डाटा छोटा है तो सेंटर वैल्यू डायरेक्ट लिख दो। क्लियर? मीडियन, मिडिल वैल्यू। तो इस प्रकार से हमने नौ क्वेश्चन कर लिए सेक्शन ए से सॉल्व। चलिए मूव करते हैं, टेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, the value of unknown x and y in the following figure. अब इस फिगर के अंदर एक्स और वाई की वैल्यू क्या है? पहले बात तो आप ये बताओ एबीसी क्या है। तो आप देखेंगे एबीसी एक ट्रायंगल है। किस टाइप का ट्रायंगल है? तो ये ट्रायंगल है आपका 90 डिग्री, यहां दिख रहा है मुझे, ये सिंबल दिखा रहा है। तो इसका मतलब ये जो ट्रायंगल है ये एक राइट ट्रायंगल है। मैं कहूंगा triangle A B C is right triangle, पहली कहानी डन, ये एक राइट ट्रायंगल है। दूसरा पॉइंट सी पे आप देखेंगे ये जो बी वाई है ये एक लाइन है। इस लाइन पे जो पॉइंट सी एक वर्टेक्स है और इस पॉइंट सी पे दो एंगल्स का फॉर्मेशन हो रहा है। तो हम यहां यूज करेंगे using linear pair concept, using linear pair concept. Linear pair कहता है कि दो एडजेसेंट एंगल या जितने भी एडजेसेंट एंगल हैं on a straight line would give you the sum 180 degree. तो यहां पे y plus one twenty, y plus one twenty का सम 180 आना चाहिए और y की वैल्यू आएगी 180 माइनस 120, दैट इज y की वैल्यू आ जाएगी 60 डिग्री। क्लियर है? तो आपका y आ गया 60। अब देखो ये 90 है, ये 60 है, तो x क्या होगा? तो मैं कहूंगा कि एंगल सम प्रॉपर्टी का यूज कर लेते हैं। क्लियर? और एंगल सम प्रॉपर्टी कहती है इस ट्रायंगल के अंदर कि तीन एंगल्स का sum x plus ninety plus sixty, इन तीनों का सम होगा 180 और x की वैल्यू हो जाएगी 180 माइनस 90 माइनस 60 और ये वैल्यू हो जाएगी 180 माइनस 150 और ये वैल्यू आ जाएगी 30 डिग्री। तो x की वैल्यू आ गई 30 डिग्री। दैट मीन्स मुझसे x और y की वैल्यू पूछी थी, तो 30 and 60 is your answer, 30 and 60 is your answer. A option is the right option. Clear है? तो 10 क्वेश्चन हो गए, 10 मार्क हो गए हैं यहाँ पक्के, एक एक मार्क्स का था एक क्वेश्चन सेक्शन ए के अंदर। क्लियर? तो क्वेश्चन नंबर टेंथ के बाद हम मूव कर रहे हैं question number eleventh, again MCQ variety section A में दिया है।
इस फिगर के अंदर x की वैल्यू बताओ, इस फिगर के अंदर x की वैल्यू बताओ। अब देखो ये दोनों मुझे पैरेलल लाइन दिख रही हैं और हमें पैरेलल लाइन का कंसेप्ट पता है कि दो, मतलब अगर कोई दो लाइन पैरेलल है और उसको कोई तीसरी लाइन कट कर रही है तो वो ट्रांसवर्सल कहलाएगी। अगेन अगर ये ट्रांसवर्सल है तो वर्टिकली अपोजिट एंगल्स इक्वल होंगे। तो मैं ऐसा बोल देता हूं कि अगर ये 150 है तो ये एंगल भी 150 होगा, अगर ये 150 है तो ये 30 है तो ये भी 30 होगा। क्लियर? तो वर्टिकली अपोजिट एंगल इक्वल, तो मैं कहता हूं मुझे इसकी जरूरत नहीं है, पहली चीज। अब वर्टिकली अपोजिट एंगल्स इक्वल होंगे। दूसरा, अगर ये दोनों पैरेलल लाइन हो, ये ट्रांसवर्सल है तो ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स इक्वल होंगे, ये एंगल 30 डिग्री होगा। अगेन अगर ये 30 है तो इसका opposite angle, vertically opposite angle x की वैल्यू आएगी 30 डिग्री। मैं कहूंगा x की वैल्यू है यहां पर 30 degree. C option is the right option. Clear? तो चलिए यहां पर फाइनली हमने सेक्शन ए कंप्लीट कर दिया। सेक्शन ए में थे 11 क्वेश्चन, 11 मार्क्स हो गए हैं आपके पक्के। मूव करते हैं इसके सेक्शन बी की तरफ। सेक्शन बी है very short answer type questions का। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ जो है ये filling in the blanks variety है। फिलिंग इन द ब्लैंक्स में अगेन चार पार्ट दिए हैं और हर पार्ट वन मार्क्स का है। चलिए इसका सॉल्यूशन देख लीजिएगा। तो सबसे पहले फर्स्ट पार्ट की मैं सॉल्यूशन यहाँ पे सॉल्व कर देता हूं। देखिए 60 मल्टीप्लाई हो रहा है माइनस ट्वेंटी से, add with 40 multiplied with minus twenty. BODMAS rule कहता है कि पहले मल्टीप्लाई करिए, बोर्ड मास एम के बाद एडिशन, ठीक है। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करिए, इन दोनों को मल्टीप्लाई करिए, या तो ऐसे कर लीजिए, या यहां पे आपने पढ़ा है डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ कहता है अगर कोई दो पेयर्स में कुछ सिमिलर दिख रहा है तो उसको कॉमन ले लीजिए। मैं क्या बोल रहा हूं आप ध्यान से देखना, मुझे 60 मल्टीप्लाइड विथ माइनस ट्वेंटी इस पेयर और दूसरा पेयर दिया है 40 मल्टीप्लाइड विथ माइनस ट्वेंटी में, इन दोनों पेयर में माइनस ट्वेंटी कॉमन दिख रहा है तो मैं माइनस ट्वेंटी बाहर ले लेता हूं। तो ब्रैकेट के अंदर बचेगा 60 प्लस 40, 60 प्लस 40 और 60 प्लस 40 क्योंकि 100 होता है तो माइनस ट्वेंटी मल्टीप्लाई होगा 100 के साथ, इसकी वैल्यू आएगी नेगेटिव 2000। तो इस फर्स्ट वाले में मेरा आंसर आ रहा है माइनस टू थाउजेंड। क्लियर है? नेगेटिव इंटीजर आया और वैल्यू आई है 2000, तो माइनस टू थाउजेंड ये मेरा जवाब होगा। क्लियर है? तो ये मैंने कर दिया फर्स्ट पार्ट कंप्लीट तरीके से सॉल्व।
मूव करते हैं इसके सेकंड पार्ट की तरफ। देखिएगा सेकंड पार्ट में क्या कह रहा है, तो सेकंड पार्ट में ये कह रहा है आपको एक यहाँ पे मिक्स्ड फ्रैक्शन दिया है fourteen two by four, fourteen two by four, इसको ऐड करना है किसके साथ, थर्टीन सिक्स बाय सेवन के साथ। क्लियर? अब इसकी वैल्यू क्या आएगी, तो देखिएगा दो मिक्स्ड फ्रैक्शन जब आपस में ऐड हो रहे हैं तो इसका मतलब आप होल पार्ट को ऐड करिए, 14 प्लस 13 करिए और बाद में इसमें ऐड करिए ये दोनों फ्रैक्शन two by four plus six by seven को। ऐसा करना ज्यादा आसान हो जाएगा। 14 plus 13 will give you 27 added with <coughs> two by four plus six by seven, four और सेवन का एलसीएम लेंगे तो ये आएगा 28 और ऊपर आएगा 14 प्लस 24 और ये वैल्यू आ जाएगी 27 plus 14 plus 24 is 38, 38 upon 28। क्योंकि ये पार्ट इम्प्रॉपर फ्रैक्शन आया तो इसको हम अब इसके साथ ऐड करेंगे। देख लीजिए हम क्या ऐसा कर सकते हैं कि यहाँ पे एलसीएम आएगा 28, यहाँ पे आएगा 27 मल्टीप्लाइड विद 28, तो ये आ जाएगा 8 into seven is fifty six, five, two into eight is sixteen, sixteen plus five is twenty one, cross two into seven is fourteen और ये आ जाएगा 54, 6 5 7। तो यहाँ पे ये आ जाएगा 756 एडेड विथ 38 अपॉन 28। इसको सॉल्व करेंगे तो छः छः बारह तेरह चौदह, चौदह का चार कैरी वन, छः और तीन नौ और सात, seven ninety four upon twenty eight. Clear? और यहाँ पे अगर आप नोटिस करेंगे तो यहाँ पर देखिए ये दोनों चीजें सिंप्लीफाई हो रही हैं 2 से, तो two one times two, two four times eight, two three times six, two nine times eighteen and two seven times fourteen. Clear? अब ये 2 से नहीं कट रहा, 3 से नहीं कट रहा, तो 6 से नहीं कटेगा, 5 से नहीं कटेगा। मैं कहूँगा 397 डिवाइड बाय 14 एक बार आप रफ वर्क में करके देखिए, आपको मिक्स्ड फ्रैक्शन में आंसर देना पड़ेगा। 397 को जब मैं 14 से डिवाइड करूंगा, क्लियर, तो 14 2 टाइम्स होता है 28, 14 3 टाइम्स होता है, वैल्यू 39 से तो बड़ी हो रही है। क्लियर? तो 14 3 टाइम्स अगर मैं देखूं तो ये 42 समथिंग हो रहा है, मैं कहूंगा 14 2 टाइम्स ले लो, तो 14 2 टाइम्स इज व्हाट, ये आ जाएगा 28, क्लियर? नौ में से आठ गए एक, ये एक, एक सौ सत्रह। फोर्टीन के टेबल में 117 का मतलब है कि 14 अगर मैं 5 टाइम्स करता हूं तो ये आएगा 17, 14 7 टाइम्स ये आएगा आपका 98 एंड 14 8 टाइम्स तो ये आ जाएगा 9 10 11 112। तो यहाँ पे 14 8 टाइम्स इज 112। देखिएगा मैं मिक्स फ्रैक्शन में आंसर निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, सात में से दो गए तो ये बचा रिमाइंडर पाँच, तो इस फ्रैक्शन का आंसर आएगा रिमाइंडर ऊपर डिवाइजर नीचे फ्रंट में क्वोशंट दैट इज 28। आंसर आ जाएगा 28 5 बाय 14। इसका आंसर आएगा 28 5 बाय 14। क्लियर है? तो ऐड करने पे मिक्स्ड फ्रैक्शन में आंसर देना है क्योंकि आप मिक्स्ड फ्रैक्शन को ऐड कर रहे थे। तो इस प्रकार से आपने दे दिया है सेकंड का जवाब। चलिए तो यहाँ से एक्स्ट्रा वर्क मैं सब हटा देता हूँ, फिलिंग द ब्लैंक्स आपके सामने लिखे हैं। एक एक क्वेश्चन को मैं डीप में जाके कोशिश कर रहा हूँ आपको एक एक स्टेप समझाऊं। देखिएगा इसका थर्ड पार्ट क्या कह रहा है। थर्ड पार्ट कह रहा है two three by four divided by twelve four by five multiplied with six three by five. तो यहाँ पर अगर मैं इसको नोटिस करूं तो अगेन बोर्ड मास रूल क्या कहता है, तो सबसे पहले तो मिक्स फ्रैक्शन को आप चेंज कर लीजिए इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में। तो टू इंटू फोर इज एट, ये आ जाएगा इलेवन बाय फोर। तो इलेवन बाय फोर को ये बोल रहा है डिवाइड करिए किसके साथ, ट्वेल्व इंटू फाइव इज सिक्सटी, तो यहाँ पे ये आ जाएगा sixty plus four is sixty four by five. फिर इसको मल्टीप्लाई करिए किसके साथ, सिक्स थ्री बाय फाइव मतलब थर्टी थ्री बाय फाइव। डन। अब देखिएगा बोर्ड मास रूल क्या कहता है, तो पहले बोर्ड मास कहता है डिवाइड वाला पार्ट करो, मतलब इन दोनों को सॉल्व करो, और इन दोनों को सॉल्व करूंगा तो ये आ जाएगा eleven by four multiplied with, divide का साइन मल्टीप्लाई में चेंज होगा, उसके बाद वाला जो है उसका रेसिप्रोकल कर देंगे, तो ये आ जाएगा five by sixty four multiplied with thirty three by five. अब आप सॉल्व कर दो, देखो फाइव से फाइव कट गया, आसान है, ठीक है। यहाँ पे एक मुझे आ, थ्री का फैक्टर दिख रहा है, तो थ्री इंटू इलेवन, और यहाँ पे सिक्सटी फोर में मुझे टू का फैक्टर दिख रहा है बट थ्री का फैक्टर नहीं दिख रहा। तो एक काम करते हैं, इसको सॉल्व करके आंसर दे देते हैं। तो थर्टी थ्री इंटू अगर इलेवन करता हूँ, देखिएगा थर्टी थ्री इंटू इलेवन करने पे ये आ जाएगा अगेन आ, कितना थ्री सिक्सटी थ्री, क्लियर है। तो यहाँ पे three sixty three divided with four into sixty four, तो four into four is sixteen, carry one, ये आ जाएगा एक सौ सोलह, क्लियर। तो यहाँ पर आपका four into sixty four is four into four is sixteen, sixteen का सिक्स कैरी वन, और four into six is twenty four, twenty five, ये आ जाएगा टू फिफ्टी सिक्स।
अब देखिएगा इसको सॉल्व करना है, तो इसको सॉल्व करने के लिए एक काम करते हैं, 363 को 256 से डिवाइड कर देते हैं। तो 363 को जब मैं 256 से डिवाइड करूंगा तो ये 1 टाइम्स 256 आएगा। 13 में से 6 गए तो ये बचा 7, क्लियर है, और यहाँ पर 0 और यहाँ पर 1, 107, क्लियर। और यहाँ पर अब ये डिवाइड नहीं हो रहा तो मिक्स्ड फ्रैक्शन में इसका आंसर आ रहा है 107 डिवाइडेड बाय 256 फ्रंट में 1। तो मिक्स्ड फ्रैक्शन में जो मेरा आंसर आया थर्ड पार्ट के लिए वो आ रहा है 1107 अपॉन 256, क्लियर है। चलिए अब फोर्थ पार्ट कह रहा है m की वैल्यू बताइए इस फिगर के अंदर। तो m की वैल्यू बताइए इस फिगर के अंदर। चलिए m की वैल्यू भी बता देते हैं, देखिएगा m की वैल्यू, तो यहां पे देखिए ये स्ट्रेट लाइन है और इस पे बनने वाले तीन एंगल का सम 180 होगा। लीनियर पेयर का कंसेप्ट यूज कर रहा हूं। तो 30 प्लस 60 इज 90 और 90 plus m should give you 180, तो दैट मीन्स m की वैल्यू आ जाएगी 90 डिग्री। तो मैं कहूंगा यहां पे m की वैल्यू जो है वो है 90 डिग्री। इस प्रकार से आपको करने थे ये filling in the blank solve, मतलब क्वेश्चन नंबर 12 के ये चारों पार्ट जो कि 4 मार्क्स का क्वेश्चन था हम कर चुके हैं solve. Section A section B का ये क्वेश्चन नंबर 12 ये मिला के आपको मिल गए हैं 15 मार्क्स अगर यहां तक आपने इस तरीके से किया है। चलिए अब मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 13 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 13 देखिएगा, answer the following question in the adjacent figure, find the perimeter of the box. ठीक है, इस बॉक्स का पेरीमीटर बताइए। अब देखिए वर्ड पेरीमीटर का मतलब होता है sum of all sides, done. तो यहां पे 10 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर और 5 सेंटीमीटर ये एक रेक्टेंगल है। तो हम कहेंगे कि the given figure A B C D, तो in the in the given figure, in the given figure A B C D it is a rectangle, it is a rectangle. ये चीज हमें समझ आ रही है, रेक्टेंगल हम क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि अपोजिट साइड्स इक्वल है। तो डीसी, तो यहां पे देखिए पेरीमीटर मुझे फाइंड करना है, मैं कहूंगा पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल का फॉर्मूला लगा दीजिए। और पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगल के केस में हम कहते हैं 2 times of length plus breadth, clear. तो ये आ जाएगा 2 times of length is 10 centimetre plus breadth is 5 centimetre, तो ये आ गया। और ये आ जाएगा 2 मल्टीप्लाइड विथ 15 और ये हमारी वैल्यू आएगी 30 सेंटीमीटर। तो ये हमारा पेरीमीटर आ गया इस फिगर के लिए। क्लियर, एक मार्क्स का क्वेश्चन है, ठीक है। तो पेरीमीटर हमने यहाँ पर आपको दे दिया, perimeter of the box, perimeter of box.
और ये आपका वन मार्क्स हो गया यहाँ पे पक्का। अब एक चीज ध्यान रखना, एरिया स्क्वायर्स में रहता है और पेरीमीटर सिंपल सेंटीमीटर में रहेगा, तो यूनिट इसकी सेंटीमीटर रहेगी, इसके पावर में टू मत लगा के आइएगा, क्लियर। तो वो एरिया निकल आएगा। हमसे कहा था पेरीमीटर निकालिए, हमने पेरीमीटर निकाल दिया। क्वेश्चन नंबर थर्टीन का फर्स्ट पार्ट हमने कर लिया। देन हम मूव करते हैं इसके सेकंड पार्ट की तरफ। Find the altitude of the triangle whose area. तो आपको एक ट्रायंगल दिया हुआ है, इस ट्रायंगल का आप ऑल्टीट्यूड बताइए, ठीक है। अगर इस ट्रायंगल का एरिया नोन है तो देखिए ए बी सी, ये एक ट्रायंगल ले लेता हूं, इस पॉइंट को मैं डी ले लेता हूं। तो ट्रायंगल ए बी सी आपको पता है, ट्रायंगल ए बी सी, ठीक है, इसका एरिया। तो find the altitude of the triangle whose area is, तो आपको क्या गिवन है, एरिया ऑफ ट्रायंगल एबीसी, और वो आपको दिया है कितना, 124 सेंटीमीटर स्क्वायर। डन। इसके बाद करस्पॉन्डिंग बेस, मतलब इस ट्रायंगल की जो बेस है वो 14.6 सेंटीमीटर है, तो बेस इज व्हाट, यहाँ पे बेस है बीसी, और बीसी की जो वैल्यू है वो दी है मुझे 14.6 सेंटीमीटर। टू फाइंड, आपको क्या पता करना है, तो आपको यहाँ पे पता करना है ऑल्टीट्यूड, ऑल्टीट्यूड, और ऑल्टीट्यूड है यहाँ पर एडी, तो ऑल्टीट्यूड एडी आपको कैलकुलेट करना है। इसको कैलकुलेट करने के लिए आपको एरिया का फॉर्मूला पता है, तो area of triangle is what, area of triangle is half multiplied with base multiplied with altitude, height. तो ये आ जाएगा half multiplied with BC base multiplied with height is AD, यही करना है। और एरिया ऑफ ट्राइंगल का केस, तो एरिया ऑफ ट्राइंगल में 124 ये दिया है, तो एक इक्वेशन फॉर्म होगी, वो होगी 124 is equals to one by two multiplied with 14.6 multiplied with AD. निकाल लीजिए, यही आपको कैलकुलेट करना है। तो इसको कैलकुलेट करने के लिए देखिए एडी क्या आ जाएगा, तो एडी आ जाएगा 124 मल्टीप्लाइड विद 2 डिवाइडेड विद 14.6, और ये डेसिमल अगर मैं रिमूव करूंगा तो एडी की वैल्यू आ जाएगी 124 इंटू टू अपॉन 146 और ऊपर इंटू 10। डेसिमल के बाद एक डिजिट है, डेसिमल रिमूव किया, ऊपर 10 चला गया, क्लियर। ये दोनों चीजें 2 से छोटी हो रही हैं, तो 2 7 टाइम्स इज 14 एंड 2 3 टाइम्स इज 6। यहां पर 2 6 टाइम्स इज 12 एंड 2 2 टाइम्स इज 4। अभी यहाँ पे फाइनली मेरे को एडी जो है वो डेसिमल में कुछ आता हुआ नजर आ रहा है, तो यहाँ पे एडी की वैल्यू फाइनली कितनी आएगी, ये आएगी 62 इंटू टू, तो ये हो जाएगा 2 into two is 4, 2 into six is 12।
124 upon 73 into ten. Clear है? तो ये चीज हो गई। एक रफ फिगर की अगर हम बात करें या एक प्रॉपर कैलकुलेशन करें तो यहाँ पे आपको 73 और 124 को सॉल्व करना है। तो 7 2 टाइम्स इज 14, वैल्यू ज़्यादा हो रही है। मैं कहूँगा 124 को जब मैं 73 से डिवाइड कर रहा हूँ तो 124 जब 73 से डिवाइड हो रहा है <coughs> तो ये 2 टाइम्स क्योंकि वैल्यू ज़्यादा हो रही है तो 73 माइनस 73 वन टाइम से 73, 124 में 73 माइनस कर दो, 12 में से 7 गए तो ये बचा 5, डेसिमल लगाया 0, ठीक है। अब 7 इंटू फोर इज 28, ठीक है, और 5 into seven is 35, 6 into seven is 42। मैं कहूँगा 73 इंटू 6 देखिएगा, 6 into three is 18, 6 into seven is 42, 43, और 73 इंटू 7 अगर आप करते हैं तो 73 इंटू 7 करने पे 7 into three is 21 and 2, 7 into seven is 49, 50, 51। तो ये एक वैल्यू ऊपर आ रही है 73 इंटू 7 करने पे 511 आ रहा है, मुझे 510 चाहिए। मैं कहूँगा जो ऑल्टीट्यूड है ना वो निकल के एक करीब जो वैल्यू आएगी वो 1.69 के आसपास आएगी। क्लियर? ये एक रफ फिगर मैंने आपको दिया। तो यहाँ पर अगर हम देखें, क्योंकि 1.69 समथिंग इन दोनों को डिवाइड करने पे आ रहा है और इंटू 10 करूंगा तो यहाँ पर ये आपकी वैल्यू आ जाएगी कितनी, तो ये एडी आपका निकल के आ जाएगा 16.9 सेंटीमीटर, ये ऑल्टीट्यूड निकल के आएगा। ये एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकाली है, मैं कहूँगा 16 सेंटीमीटर के आसपास वैल्यू आएगी, ठीक है। 15 पॉइंट भी समथिंग आ सकती है, आप डेफिनेटली आप सॉल्व करिए, मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा ज़रूर। क्लियर? तो यहाँ पे एक अप्रॉक्स, अगर मैं यहाँ ब्रैकेट में लिख दूंगा ना टीचर को कि अप्रॉक्स, तो मुझे मार्क्स पूरे मिलने के चांसेस बढ़ जाते हैं। क्लियर है? तो ये एक अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकल के आएगी। इस तरीके से आपने सेकेंड पार्ट सॉल्व कर लिया। चलिए अब हम आ जाते हैं इसके थर्ड पार्ट पे। ये कह रहा है x की वैल्यू बताइए, तो KL क्योंकि एक स्ट्रेट लाइन है, O एक वर्टेक्स है, यहाँ पे बनने वाले तीनों एंगल्स अगर मैं ऐड कर दूं तो ये सप्लीमेंट्री एंगल्स कहलाएंगे। इसको हम कहते हैं लीनियर पेयर। तो हम यहाँ पे इस चीज को बाकायदा लिख के भी दिखाएंगे। हम कहेंगे KL is a line, KL is a line and O is a point, is a point on a line, on a line. Done. Using, using linear pair concept, using linear pair हम कह सकते हैं कि 30 डिग्री एडेड विथ ये वाला angle added with 4x minus eight added with 2x minus 2 ये आपको 180 डिग्री देगा। इसको सॉल्व कर लीजिए, आपके पास जवाब आ जाएगा, x की वैल्यू आ जाएगी। तो ये आ जाएगी 30 plus four x minus eight plus two x minus two which is equals to one eighty. और इसको सॉल्व करने पे ये आ जाएगा 30 माइनस एट इज what, तो ये आ जाएगा आपका 22। ठीक है, थोड़ा सा रीअरेंज कर लेते हैं सो that चीजें क्लियर हो जाए। यहाँ पर ये आ जाएगा 30 पहला टर्म, फिर माइनस एट माइनस टू, तो माइनस एट माइनस टू, और उसके बाद है four x plus two x, तो four x plus two x जो है ये सिक्स एक्स हो जाएगा which is equals to one eighty. Clear? इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा twenty. Clear? Twenty plus six x is equals to one eighty, और सिक्स एक्स की वैल्यू यहाँ पर आएगी one eighty minus twenty which is equals to one sixty. Six x की वैल्यू आएगी वन सिक्सटी और x की वैल्यू आ जाएगी वन सिक्सटी डिवाइडेड बाय सिक्स, तो two three times is six and two eight times is sixteen and zero. X की वैल्यू यहाँ पर आ रही है थ्री टू टाइम्स is six, clear, और फिर twenty three six times is eighteen point again point six, मैं कहूँगा x की वैल्यू अप्रोक्सीमेटली ट्वेंटी सेवन के आसपास आ रही है। तो यहाँ पे आपको x की वैल्यू जो है वो 26.6 मिल रही है। इन्होंने कहा था x निकालिए, x इतना ही आएगा, अप्रोक्सीमेट वैल्यू x की यही आ रही है। क्लियर है? चलिए अब फाइनली हम लोग कर लेते हैं क्या, तो नेक्स्ट फोर्थ पार्ट पे आ जाते हैं। इसका फोर्थ पार्ट, इस बार ग्राफ के अंदर कितनी बुक्स राघव ने रीड की, तो सिंपल से आपको एक स्टेटमेंट लिखना है। राघव का बार मुझे दिख रहा है यहाँ पे 50 तक, ठीक है, ये आपकी एक्स एक्सिस है, ये आपकी वाई एक्सिस है। नेम यहाँ पे दिए राघव और कितनी बुक्स रीड की हैं, तो राघव ने 50 बुक्स रीड की हैं। आप एक सिंपल सा स्टेटमेंट लिखेंगे, राघव, राघव रीड 50 बुक्स, खत्म। एक सिंपल सा स्टेटमेंट। यहाँ पे आपको बार ग्राफ को इंटरप्रिटेट करना आना चाहिए, वन मार्क्स यहाँ पे पक्के। क्लियर? चलिए मूव करते हैं सेक्शन बी में। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। अगेन इसमें चार सब पार्ट आपको मिलेंगे। फर्स्ट सब पार्ट में भी दो पार्ट है, तो हाफ हाफ मार्क्स के दो पार्ट। क्लियर? क्या बोल रहा है, इनके क्वेश्चंस का जवाब दीजिए, इन दो का जवाब दीजिए। आपको एक ग्राफ दिया है, मंथली टूरिस्ट जनवरी से मई तक कितने आए, जनवरी से लेके मई तक। तो जनवरी में 400 टूरिस्ट आए, फरवरी में 800 टूरिस्ट आए, मार्च में 1000 टूरिस्ट आए, अप्रैल के अंदर अगेन 800 टूरिस्ट कम हो गए थोड़े से, और मई में 600 टूरिस्ट यहाँ पर आए हैं।
पहली चीज आपसे पूछी है what is the total number of tourist in five month. आप ये बताइए पूरे फाइव मंथ में टोटल कितने टूरिस्ट ने विजिट किया, तो इन सब का सम टोटल कर देंगे। तो ए पार्ट का आंसर आएगा यहां पर the total number of tourist, the total number of tourist are कितने हैं, तो आप यहां पे ऐड कर दीजिए। कैसे, तो देखिए जनवरी में है 400 एडेड विथ, फरवरी में है 800 एडेड विथ, मार्च में है आपके 1000 added with again 800 added with, अप्रैल में 800 थे, मई में है 600, ये हमने ऐड कर दिया। तो ऐड करके आप जवाब दे दीजिए, ये आ जाएगा 8 प्लस फोर इज ट्वेल्व, ठीक है, तो 1200 तो यही हो गया, 1200, 1200 और 1000, तो ये हो जाएगा आपका 2200, 2200 और 800, 3000, 3600 tourist in all total visit किए। The total number of tourist are 3600। Clear? अब बी, बी पार्ट का आंसर क्या आएगा, तो बी पार्ट में हमसे पूछ रहा है what is the difference between the highest arrival and the lowest arrival of tourist from January to May. जनवरी से मई तक अगर मैं देखूं तो हाईएस्ट टूरिस्ट और लोएस्ट टूरिस्ट, जनवरी में सबसे लोएस्ट टूरिस्ट आए, तो लोएस्ट टूरिस्ट क्योंकि जनवरी में आए हैं तो वो आप मेंशन करेंगे, लोएस्ट टूरिस्ट इन जैन कितने हैं, तो वो है 400, 400 टूरिस्ट आए थे, ठीक है। और हाईएस्ट टूरिस्ट आए मार्च में, तो वो भी हम यहाँ मेंशन करेंगे, हाईएस्ट टूरिस्ट इन मार्च, और ये कितने हैं, तो मार्च के अंदर आए हैं 1000। इनका डिफरेंस, तो डिफरेंस कितना होगा, तो डिफरेंस होगा 600। डिफरेंस इज व्हाट, 1000 में से आप 400 को माइनस कर दीजिए, ये आ जाएगा आपका 600 टूरिस्ट। क्लियर? इस तरीके से आपको क्वेश्चन नंबर 14 का फर्स्ट पार्ट करना था, जिसमें अगेन दो पार्ट्स थे। क्लियर? तो 1 मार्क्स का क्वेश्चन था ये वाला, ठीक है। सेकंड पार्ट पे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर 14 का सेकंड पार्ट क्या कह रहा है देखिएगा। इसका सेकंड पार्ट कह रहा है ये जो फिगर है इसमें y की वैल्यू बताइए। अब ये जो फिगर है इसमें y की वैल्यू बताइए, तो मुझे यहां से ये समझ आ रहा है कि ये वर्टेक्स O पे 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, और इसके भी फिर हमने दो टुकड़े किए, 90 के हमने दो टुकड़े किए, तो 20 plus y should give you 90, 20 plus y should give you 90। इससे पहले आपको एक स्टेटमेंट लिखना पड़ेगा कि angle N O M, angle N O M is right angle.
is right angle comma right angled at right angled at O, O के ऊपर राइट एंगल बन रहा है, तो therefore, therefore 20 plus y is 90 और y की वैल्यू आ जाएगी 90 माइनस 20 और ये आ जाएगा 70, तो y की वैल्यू है 70 डिग्री। ये 70 ये 20 टोटल मिलके 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। तो अगेन 1 मार्क्स का क्वेश्चन, इतना लिखना सफिशिएंट है, ठीक है। सेकंड पार्ट के बाद आ जाइए इसके थर्ड पार्ट पे। Draw an angle which measure 45 degree. 45 degree का एंगल बनाइए, तो 45 डिग्री का सिर्फ एंगल मेजरमेंट। अब एक मार्क्स का है तो स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन नहीं लिखने, क्लियर। यहाँ पे देखिएगा, और लिखना चाहे तो लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। तो यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, ये देखो, मैं एक लाइन सेगमेंट लूंगा ए बी, क्लियर। तो draw a line segment A B, taking A as a fixed point, draw an arc of any radius X Y, done. अब आपको यहां से ए पे परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाना है, तो आप क्या करोगे, वाई को एक्स को फिक्स पॉइंट मानते हुए आप सेम रेडियस को यहां पे कट करेंगे, ये होगा 60, और इस पॉइंट पे रख के आप जब यहां कट करेंगे तो ये एंगल होगा 120। अब सेम रेडियस यहां पे रख के जब ऊपर कट करेंगे और यहां पे रख के जब इधर कट करेंगे तो आपको यहां से एक 90 डिग्री का एंगल बनता हुआ नजर आएगा। डन, क्लियर है। अब इसको आप बोलेंगे कि ये लाइन है, let it be L, clear. अब आपको ये 90 डिग्री मिलेगा, 90 डिग्री को बाइसेक्ट करिए, तो इस डिस्टेंस को मेजर करिए, इस पॉइंट पे रख के आगे एक आर्क कट करिए, इस पे रख के यहां पे एक आर्क कट करिए और इसको बाइसेक्ट कर दीजिए। तो ये जो एंगल बन रहा है ये 45 डिग्री का एंगल होगा। इस पॉइंट को आप सी बोल दीजिए, क्लियर है। आपको सिर्फ यहां पर ड्राइंग बनानी है, 1 मार्क्स का क्वेश्चन है। अगर ये 2 मार्क्स का होता, 3 मार्क्स का होता, डेफिनेटली हम यहाँ पे स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिख कर आते। मैं कोशिश पूरी कर रहा हूं कि आप लोग टेस्ट कैसे स्कूल के अटेम्प्ट करें, कब कितने मार्क्स में कितना लिखना जरूरी है, ये सफिशिएंट है, क्लियर। तो यहां पे हम कहेंगे angle C A B, angle C A B is equals to 45 degree, काफी है, क्लियर। आ जाइए इसका फोर्थ पार्ट पे। ये जो फिगर बना है इसका पेरीमीटर बताइए, तो पेरीमीटर का फॉर्मूला लिख दीजिए, पेरीमीटर का मतलब लिख दीजिए जो आप बोले। तो इस फिगर के लिए पेरीमीटर का मतलब हम लिखेंगे sum of all sides, sum of all sides, जितनी भी साइड्स हैं इस फिगर में उन सबका सम कर दीजिए। तो यहां पर देखिएगा, इस वर्टेक्स से हम चालू करते हैं, तो यहां से यहां तक 10 सेंटीमीटर एडेड विथ तो ये आपका आ जाएगा 10 सेंटीमीटर एडेड विथ, अगेन यहाँ से यहाँ ये है 5 एडेड विथ 5 के बाद इधर आए तो ये 4 प्लस 4 यहाँ तक आ गए, 4 के बाद नीचे आए तो ये 1 सेंटीमीटर प्लस 2 सेंटीमीटर, तो 1 प्लस 2 प्लस यहाँ 2 से ऊपर गए तो कॉमन सी बात है इसके बराबर ही होगा, तो 1 प्लस उसके बाद यहाँ से यहाँ गए 2 और फिर यहाँ से यहाँ आए 4, तो 2 प्लस 4 प्लस फिर इधर गए तो 1 और इधर गए तो ये कितना होगा ये हम देखते हैं। देखो ये तो 1 है, ये 1 हो गया, ठीक है। अब 1 के बाद इतना, ये पार्ट अगेन इसके बराबर होगा तो ये 4, 4 प्लस 2 प्लस 1, तो यहाँ पे मैं कहूँगा 4, ठीक है, ये वाला था तो प्लस 4 प्लस, ठीक है, ये 2 प्लस अगेन 2 के बाद इतना 1 प्लस 1 के बाद ये 2 प्लस फिर ये 1 प्लस फिर ये 4 प्लस फिर यहाँ से यहाँ तक ये 5, खत्म। क्लियर है? <coughs> अब इसको ऐड करके आप आंसर दे दीजिए। तो 15 और 4 19, 19 plus 1 is 20, 22, 23, 23 plus 2 is 25, 25 plus 4 is 29, 30, 34, 36, 37, 39, 40, 49। तो यहाँ पे ये आएगा 49 centimetre perimeter of this figure. इतना आसान क्वेश्चन था, यहाँ पे हमने सॉल्व कर लिए हैं ये चार पार्ट भी। अब मूव करिए आप क्वेश्चन नंबर 15 की तरफ। सेक्शन हो गया हमारा चेंज, सेक्शन अब हम आ गए हैं सी। तो शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं और यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 15 में कह रहा है find the area of the garden if the area of the pond आपको अगर मैं दे दूँ तो बीच में पॉन्ड बना है, बाकी पूरा गार्डन बना है। तो देखिएगा मैं यहाँ पे इस क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट करूंगा, तो यहाँ पे पहले तो जो गिवन है वो लिखूंगा। एरिया ऑफ पॉन्ड मुझे पता है, तो area of pond is equals to 46 metre square. Done. Area of, area of garden with pond अगर मैं देखूं तो इस केस में यहां पे मैं पूरे गार्डन की बात कर रहा हूं जहां पे अभी पॉन्ड भी इसके अंदर है, इंक्लूडेड है। तो इस केस में मैं कहूंगा 10 मल्टीप्लाइड विथ 6, तो ये आ जाएगा 10 मल्टीप्लाइड विथ 6 मीटर स्क्वायर और ये आ जाएगा 60 मीटर स्क्वायर। डन। तो आपने देखा पूरे का एरिया आ गया, मुझसे सिर्फ एरिया ऑफ गार्डन पूछा था पॉन्ड हटा के, तो एरिया ऑफ गार्डन यहां पर आ जाएगा आपका कितना, तो 60 माइनस 46 और ये आंसर आपका मीटर स्क्वायर में आएगा, ये सिर्फ एरिया ऑफ गार्डन आएगा, तो ये आ जाएगा four one, fourteen metre square. Clear है? Area of garden is what? 14 metre square. Again 3 marks का क्वेश्चन था ये, क्लियर? ड्राइंग बना के जरूर आइएगा। तो इस तरीके से आपने क्वेश्चन नंबर 15 को भी यहाँ पे कर लिया है सॉल्व। मूव कर लेते हैं हम, हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 16 क्या कह रहा है इसको देखिएगा। In the adjacent figure find the area of the frame. ये कह रहा है जो फिगर आपके सामने है इसके अंदर फ्रेम का एरिया बताइए। और देखो आपको फ्रेम है ना यहाँ पे लिख के भी दिखाया हुआ है, कहाँ लिखा हुआ है फ्रेम, तो आप देखिए ये शब्द लिखा हुआ है फ्रेम, ठीक है, और यहाँ पे एरो बनाया है, दैट मीन्स यहाँ पे लिखा है फोटो, तो इतनी है फोटो, बाकी जो पूरा स्पेस है, बाकी जो पूरी चीज है ये सब फ्रेम है। क्लियर? ये ऐसा बोलना चाह रहा है। चलिए तो आसान क्वेश्चन है, हम एक काम कर सकते हैं, हम क्यों ना पहले पूरा एरिया निकालें, area of, area of frame with photo, with photo. तो यहाँ पे हम देखेंगे एक रेक्टेंगल फॉर्मेशन है, एक बड़ा बॉक्स जो है ये एक रेक्टेंगल है, क्योंकि ये 8 सेंटीमीटर दिया है और ये 12 सेंटीमीटर दिया है, तो 8 और 12 मतलब एक रेक्टेंगल है, इसका मतलब लेंथ इंटू ब्रेथ मतलब 8 इंटू 12 करेंगे तो ये आ जाएगा आपका कितना, 2 इंटू एट इज सिक्सटीन, सिक्सटीन का 6 कैरी 1, 96 सेंटीमीटर स्क्वायर। क्लियर है? ये सारी चीज़ें सेंटीमीटर स्क्वायर में, एरिया सेंटीमीटर स्क्वायर में आएगा क्योंकि यूनिट जो है वो सब सेंटीमीटर में चल रहा है। और सिर्फ अगर मैं एरिया ऑफ फोटो देखूं तो एरिया ऑफ फोटो ओनली, सिर्फ फोटो वाला जो एरिया है इसमें देखिए तो ये 5 सेंटीमीटर दिया है, ये 7 सेंटीमीटर दिया है, तो ये हो जाएगा 5 into seven centimetre square, that is 35 centimetre square. अब मुझे सिर्फ एरिया ऑफ फ्रेम बताना है, तो एरिया ऑफ फ्रेम अगर हम देखें तो only area of frame is what, सिर्फ एरिया ऑफ फ्रेम की अगर मैं बात करूं तो फ्रेम वाला जो सिर्फ पार्ट है वो है आपका कितना, तो 96 में से 35, अगर मैं टोटल एरिया में से 35 फोटो हटा दूं तो मेरे को सिर्फ फ्रेम वाला एरिया मिलेगा। 3 मार्क्स का सवाल इस तरीके से डेफिनेटली मैं कहूँगा आ सकता है। 6 में से 5 गए 1, 9 में से 3 गए 6, 61, 61 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो ये जो है ये सिर्फ एरिया ऑफ फ्रेम आ जाएगा। क्लियर है? तो ये था इस क्वेश्चन को करने का तरीका, इसका सॉल्यूशन। ठीक है, गिवन पार्ट में आप जो लिख कर आइएगा कि length of the frame is 8 centimetre and breadth of the frame is 12 centimetre, but क्योंकि इसके सेंटर में फोटो है तो length of the photo is 5 centimetre and breadth of the photo is Seven centimetre. Only the area of frame हमें नोन करना है, तो एरिया ऑफ फ्रेम जानने के लिए हम area of frame with photo में से एरिया ऑफ फोटो अगर हटा देंगे तो सिर्फ एरिया ऑफ फ्रेम हमारे पास आएगा। क्लियर है? मुझे कमेंट बॉक्स में जो बताइएगा। क्वेश्चन नंबर 17 देखिए, draw the line of symmetry of the following figure. इन सब फिगर्स की लाइन ऑफ सिमेट्री बताइए क्या होगी। तो चलिए, अगर मैं इस वाले शेप की बात करूं तो इसकी लाइन ऑफ सिमेट्री इसके सेंटर में से निकल सकती है। इसका ये वाला पार्ट इधर फोल्ड करने पे एकदम सिमिलर बन सकता है, तो इसमें वर्टिकल लाइन ऑफ सिमेट्री है। इस वाले फिगर में अगर मैं देखूं ध्यान से तो यहां पर भी एक वर्टिकल लाइन ऑफ सिमेट्री बनती हुई मुझे नजर आ रही है। क्लियर? और अगर मैं देखूं, अगर ये मैं मान लूं कि ऊपर का ये जो हेड है ये नीचे के हेड जैसा एकदम सिमिलर है, तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ सिमेट्री भी बन सकती है। तो यहाँ पे एक वर्टिकल लाइन ऑफ सिमेट्री भी है और एक हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ सिमेट्री भी है। इस केस में सिर्फ वर्टिकल लाइन ऑफ सिमेट्री है। और इस केस में बात करूं तो देखिए हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ सिमेट्री तो नजर आ रही है। अगर मैं इस हेड को एकदम सिमिलर इस हेड जैसा मान लूं तो इस केस में वर्टिकल लाइन ऑफ सिमेट्री बन सकती है। हाँ, हो सकता था कि आपको एग्जाम में ऐसा फिगर देते कि ये हेड बड़ा होता, ये हेड छोटा होता। अगर ये हेड बड़ा होता, ये हेड छोटा होता, तो उस समय सिर्फ हॉरिजॉन्टल लाइन ऑफ सिमेट्री बनती, वर्टिकल लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं बनती। क्लियर है? तो ये चीज हमने एक एक मार्क्स क्वेश्चन नंबर 17 को यहाँ पे वॉच कर लिया। क्वेश्चन नंबर 18 में कह रहा है जो फिगर है आपके सामने, इसमें आपको इन दो ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है। कॉन्ग्रुएंट, कॉन्ग्रुएंट का मतलब ये जो सिंबल आप देख रहे हैं ना, ये साइन बहुत सारे स्टूडेंट्स को सेवेंथ क्लास में नहीं पता रहता। मैं आपको बताता हूं कि ये एक इक्वलिटी का साइन है। इक्वलिटी साइन के ऊपर जब सिमिलैरिटी का साइन एस इस तरीके से लेटा दिया जाता है तो यहाँ पे इस सिंबल को हम कहते हैं कॉन्ग्रुएंट। क्लियर है? तो इसको कहीं अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। एकदम इक्वल एंड सिमिलर फिगर कि अगर मैं सिमेट्री देखूं और इस पार्ट को इधर फोल्ड कर दूं तो ये पूरी चीज इसके ऊपर लाई करनी चाहिए। तो इस तरीके का जो फिगर होता है इसको सिमिलर फिगर कहते हैं। और अगर सारे साइड्स एंगल्स इक्वल है तो इस केस में हम इक्वल टू का साइन यूज करते हैं। तो वो एक वर्ड कहलाता है मैथ्स में कॉन्ग्रुएंट। अब देखिएगा हमें करना क्या है, तो कुल मिला के हमें यहाँ पे एक ट्रायंगल दिया है, तो जो जो गिवन है पहले तो वो लिख लेते हैं। गिवन में क्या है, तो गिवन में मुझे एक triangle A B C given है। ए बी सी पूरा बड़ा वाला triangle, done. A B is equal to A C बोला है, तो triangle A B C is a isosceles triangle. ये मैं ड्राइंग देख के बोल सकता हूं।
क्यों बोल रहा हूँ इसको आइसोसेलेस ट्रायंगल, वो रीजन भी लिख देता हूँ, क्योंकि ए बी जो है वो इक्वल है ए सी के। डन। उसके बाद मैं एक चीज नोटिस कर पा रहा हूं कि अगर ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो ए वर्टेक्स से एक लाइन आ रही है डी, जो ए डी बी सी के ऊपर ड्रॉप होके यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, ये ड्राइंग मुझे बता रहा है। क्लियर? तो मैं यहाँ पे ये कह सकता हूँ कि मुझे ये भी गिवन है, also given, also S A D is a perpendicular, A D is या A D perpendicular to, A D perpendicular to B C, हम ऐसा भी बोल सकते हैं। क्लियर? तो ये दो चीजें मुझे नजर आ रही है, एक तो ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है, ये साइड इस साइड के इक्वल है, यहाँ पे एक लाइन परपेंडिकुलर है बीसी के। हमें शो ये करना है, टू शो, ये भी लिख लेता हूँ, हमें शो ये करना है कि जो ट्रायंगल है ए बी डी, ये ए बी डी इक्वल और सिमिलर है, दैट मीन्स कॉन्ग्रुएंट है। किसके कॉन्ग्रुएंट है? तो ट्रायंगल ए सी डी के कॉन्ग्रुएंट है। ये हमें शो करना है। अब इसको कैसे शो, शो करें, तो एक काम करते हैं, अगर ये ट्रायंगल को इस ट्रायंगल के एकदम सिमिलर दिखाना है, सिमिलर और इक्वल दिखाना है, तो एक काम करते हैं, क्यों ना हम सबसे पहले साइड से कहानी चालू करते हैं। आप देखेंगे कि यहाँ पे सबसे पहले triangle, in triangle A B D, in triangle A B D and triangle A C D की अगर हम बात करें, A B D A C D की बात करें, तो इन दोनों ट्रायंगल के अंदर आप ए डी को बी सी के परपेंडिकुलर देख रहे हैं, as given, as given A D is perpendicular to B C, तो देयरफॉर हम कहेंगे angle A D B is equals to angle A D C which is equals to 90 degree का एंगल। परपेंडिकुलर बोल दिया तो 90 डिग्री बोल सकते हैं। तो यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बन रहा है। अगर 90 डिग्री का एंगल दोनों जगह पे बन रहा है तो मैं कहूँगा ये ट्रायंगल भी राइट ट्रायंगल है और ये ट्रायंगल भी राइट ट्रायंगल है। तो therefore triangle A B D and triangle A C D is a right triangle, is a right triangle, ठीक है, राइट एंगल्ड एट डी। तो इस साइड भी डी पे राइट एंगल्ड है, इस साइड भी डी पे राइट एंगल्ड है। अब मुझे राइट ट्रायंगल में ये चीज पता है कि जहां पे भी 90 डिग्री का एंगल बनता है उसकी अपोजिट साइड को हाइपोटेन्यूज कहते हैं, ठीक है। तो यहां पे मैं बोलूंगा also A B is equals to A C which is equals to six centimetre दिया है, ये गिवन है, ठीक है। अब ये दोनों ट्रायंगल के लिए हाइपोटेन्यूज है, ठीक है, are hypotenuse, hypotenuse for both triangles. अब आप बात को समझिएगा, दो राइट ट्रायंगल दोनों का एक एंगल 90 डिग्री में, दोनों में राइट एंगल है, दोनों के हाइपोटेन्यूज इक्वल है और दोनों में एक साइड ऐसी है जो कॉमन है, वो मैं बोलूंगा AD is common to AD. Also AD is equals to AD, क्योंकि ये एक दूसरे के कॉमन है, मतलब ये दोनों ट्रायंगल के लिए कॉमन साइड है, कॉमन एंड इक्वल, ऐसा मैं बोल दूं, ठीक है। तो यहां से मैं बोलूंगा कि देयरफॉर यूजिंग आरएचएस प्रॉपर्टी। अब ये आरएचएस प्रॉपर्टी क्या है? तो आरएचएस प्रॉपर्टी कहती है आप दो ट्रायंगल्स को एकदम इक्वल एंड सिमिलर तभी बोल सकते हैं जब दोनों में बनने वाला एक एंगल राइट एंगल हो, एक साइड दोनों में हाइपोटेन्यूज इक्वल हो और कोई भी एक साइड दोनों ट्रायंगल में वो इक्वल लेंथ की हो। तो यहाँ पर जो एडी है वो एडी के इक्वल है, इस कारण मैं ऐसा बोल पाऊंगा कि यूजिंग आरएचएस प्रॉपर्टी मैं ये कह सकता हूं कि triangle ABD is congruent to triangle ADC। तो देयरफॉर ट्रायंगल ADB is congruent, ठीक है, टू ट्रायंगल एडीसी। अब ये प्रॉपर्टीज, ठीक है, एक आरएचएस प्रॉपर्टी हो गई, एक एएसए प्रॉपर्टी हो गई, एक एसएएस प्रॉपर्टी हो गई, तो ये सब चीजें आपको आनी चाहिए, ठीक है। और इन प्रॉपर्टीज को आपको सिखाया जाता है जब आपको कंस्ट्रक्शन ट्रायंगल का सिखाया गया था। तो ये सब प्रॉपर्टीज से हम दो ट्रायंगल्स को एकदम इक्वल सिमेट्री वाले चैप्टर में, जैसे हम देखते हैं ना कि एक पार्ट को अगर दूसरे साइड पे फोल्ड किया जाए तो वो एक साइड पूरे प्रॉपर तरीके से अगर दूसरे साइड पे बैठ रही है, उस पर अलाइन हो रही है, तो उस लाइन को हम लाइन ऑफ सिमेट्री कहते हैं। तो यहाँ पर इन चीज़ों का यूज होगा हायर क्लासेस के अंदर, जब एक अलग से चैप्टर आप कॉन्ग्रुएंसी का पढ़ेंगे। क्लियर है? अभी आपको थोड़ा सा लॉजिक लगा के चीज़ों को करना है सॉल्व। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर 18 के बाद हम मूव कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 क्या कह रहा है? तो एम एन क्यू एक आइसोसेलेस ट्राइंगल है। देखिए ये कह रहा है एक एम एन क्यू एक ट्राइंगल है ये रहा M, ये रहा N और ये रहा Q। MNQ is a isosceles triangle having sides MN equal to MQ. ये दोनों साइड्स इक्वल है। If MK is a perpendicular, अगर MK एक परपेंडिकुलर है, मतलब यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बन रहा है टू NQ, तो ये पॉइंट जो है ये है MK, ठीक है। Prove that K is the mid point of NQ। आप ये प्रूव करिए कि जो NQ है इस पॉइंट K के कारण ये दोनों पार्ट्स इक्वल बट रहे हैं। तो इस चीज को प्रूव करने के लिए हम यहाँ पे सबसे पहले लिख लेते हैं गिवन। क्लियर? अब गिवन में देखिएगा, मुझे triangle A M N Q, M N Q isosceles triangle बोला। सेम क्वेश्चन अभी जो पीछे आपने सॉल्व किया, triangle M N Q is isosceles triangle, और ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है तो यहाँ पे इन्होंने क्लियरली हमें ये भी बोला है कि M N is equals to M Q, done. फिर इन्होंने बोला है एम के जो है वो परपेंडिकुलर है एन क्यू के, ये भी हमें बोला है। और अगर परपेंडिकुलर बोला है तो that means that is angle M K N, M K N is equals to angle M K Q which is equals to 90 degree. ये गिवन पार्ट में मैं डेफिनेटली लिख सकता हूं। क्लियर? अब मुझे टू शो क्या प्रूफ करना है, क्या शो करना है, मुझे प्रूफ करना है कि NK is equals to QK। Done. हमें NK को QK के बराबर शो करना है। तो ये बराबर दिखाने के लिए हम क्या बोलेंगे, तो देखिए इन ट्रायंगल, सेम क्वेश्चन जैसे अभी पीछे किया, तो पहले तो हम दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट दिखाएंगे। In triangle M N K, M N K and triangle M Q K, इन दोनों ट्रायंगल्स की अगर मैं बात करूं तो M N is equals to, M N जो है ये इक्वल है एम क्यू के, ये गिवन पार्ट है। क्लियर? ये गिवन पार्ट है। Then angle M K N, M K N is equals to angle M K Q, ये 90 डिग्री के बराबर है, ये भी मुझे गिवन था। क्लियर? अब देखो आप, ये साइड हाइपोटेन्यूज कहलाएगी, राइट, ये ऑल्टीट्यूड है ना, यहाँ पे ये परपेंडिकुलर है, तो ये परपेंडिकुलर है तो यहाँ पे 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, इसके सामने ये है हाइपोटेन्यूज, इसके सामने ये है हाइपोटेन्यूज। दोनों ट्रायंगल के हाइपोटेन्यूज अगर मैं देखूं तो वो इक्वल है, ठीक है। यहाँ पे मैं बोल सकता हूं ऑल्सो हाइपोटेन्यूज आर इक्वल, ये दोनों हाइपोटेन्यूज है, ठीक है, राइट ट्रायंगल होंगे तो राइट एंगल होगा, ये 90 डिग्री है मतलब राइट एंगल्स होंगे यहाँ पर। तो देखिए राइट एंगल है, हाइपोटेन्यूज है, कॉमन साइड है, M K is equals to M K दोनों ट्रायंगल्स के लिए। तो मैं कहूँगा ये क्योंकि कॉमन साइड है दोनों ट्रायंगल्स को, तो इसलिए हम ट्रायंगल एम एन के को कॉन्ग्रुएंट बोलेंगे ट्रायंगल एम क्यू के के। क्लियर? और ये दोनों ट्रायंगल जैसे ही कॉन्ग्रुएंट हुए तो ये दोनों ट्रायंगल में कॉन्ग्रुएंट कहने का मतलब एकदम इक्वल और सिमिलर, मतलब अगर मैं इस पार्ट को, इस राइट ट्रायंगल को इधर फोल्ड करूंगा तो ये जो लाइन है ये लाइन ऑफ सिमेट्री जैसा काम करेगी, तो ये पार्ट इसके ऊपर प्रॉपर तरीके से अलाइन हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से बैठ जाएगा, ठीक है। तो मैं कहूंगा therefore, therefore N K is equals to Q K, खत्म कहानी। और जब हायर क्लासेस में जाएंगे तो इस चीज को आप बोल सकते हैं सीपीसीटी। सीपीसीटी का मतलब होता है common parts of congruent triangle. जो भी कोई दो कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल है उनके जो कॉमन पार्ट्स है, ठीक है, ये पार्ट इसके जैसा कॉमन है, ठीक है, ये एंगल इसके जैसा कॉमन है, तो हम कह सकते हैं कि कॉमन पार्ट्स इक्वल होते हैं। तो हायर क्लासेस में आपको यही चीज सीपीसीटी के नाम से सिखाई जाएगी। डन। तो यहां पर आपने फाइनली सॉल्व कर लिए क्वेश्चन नंबर 19 तक। बोर्ड कर लेते हैं क्लियर और मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 20 पे। इसको देखिए, एक बहुत प्यारा, एक अलग मैं कहूंगा लॉजिक, अगेन लॉजिक लगाना है। क्लियर? क्वेश्चन की हिंदी को समझना है अच्छे से और फिर हमें क्वेश्चन को करना है सॉल्व। तो चलिए क्वेश्चन रीड करते हैं, क्या कह रहा है। The price of a coffee is increased by 30%. By how much percent must a family reduces the consumption of coffee so that its expenditure on coffee does not increase? ये कह रहा है कि मैं पहले कॉफ़ी पीता था, ठीक है, वो कॉफ़ी का जो कॉस्ट था, ठीक है, वो कुछ होगा, फिक्स होगा, भाई कॉफ़ी मैं खरीद के लाता था उसका कुछ प्राइस होगा, तो मैं टोटल क्वांटिटी की कॉफ़ी खरीदता था। अब उस कॉफ़ी के रेट बढ़ चुका है, लेकिन मैं चाहता हूं कि जो खर्चे मैं पहले करता था वो खर्चे वैसे के वैसे ही रहे। तो क्वेश्चन की हिंदी ये बोलना चाह रही है कि अगर आप पहले 100 रुपए का पेट्रोल डलवाते थे, ठीक है, और 100 रुपए में मान लीजिए आपका तब 2 लीटर पेट्रोल आता था, अब अगर प्राइस इंक्रीज हो गए हैं, ठीक है, तो आप चाहेंगे कि भाई यही 2 लीटर का पेट्रोल पहले अगर 100 रुपए में आता था, तो आप ये चाहते हैं कि आपका जो खर्चा है वो तो फिक्स रहे, ठीक है, तो कॉमन सी बात है, अगर खर्चे आपके फिक्स रहेंगे और ये रेट बढ़ गया, अब मान लो ये चीज एक सौ तीस रुपए की आने लग गई है, पहले सौ रुपए में आती थी, अब मान लीजिए एक सौ तीस में आने लग गई है, तो हम ये चाह रहे हैं कि हम अपनी जेब से ज्यादा पैसा ना दें, हम वही पैसा दें सौ रुपए। लेकिन अब कॉमन सी बात है, अगर मैं पैसा कम दूंगा तो क्वांटिटी मुझे कम मिलेगी, हो सकता है ये वन पॉइंट सेवन या वन पॉइंट सिक्स के आसपास मिले। तो ये बोल रहा है कि कितना मुझे क्वांटिटी कम मिलेगी अगर मेरा खर्चा वही का वही फिक्स हो जाए। मैं खर्चे नहीं बढ़ाना चाह रहा, मैं नहीं चाह रहा कि मैं तीस रुपये एक्स्ट्रा दूं, मैं कम सामान में अपना काम चला लूंगा। क्लियर? तो इस तरह का जो सवाल है ये आपको कहीं ना कहीं कॉम्पिटिटिव लेवल पे देखने को मिल सकता है। इधर देखिएगा, देखिए मैं इसको बहुत सिंपल तरीके से अगर समझाऊं तो ये बोलना चाह रहा है the price of a coffee is increased by thirty percent. तो मैं बोलता हूं let the let the price of coffee is equals to rupees X. मैं ऐसा बोलता हूं कि कॉफी का प्राइस एक्स रुपीज है, ठीक है, एंड हमारा जो कंजप्शन है, ठीक है, and the consumption is and the consumption is Y quantity, ठीक है, वाई ग्राम हो सकता है, वाई केजी हो सकता है, ठीक है, कुछ भी हो सकता है, हम वाई मान लेते हैं कि कोई चीज अगर एक्स रुपीस की आती थी और हम उसको वाई क्वांटिटी यूज करते थे तो उस समय हमारा जो खर्चा था, एक्सपेंडिचर जो था, तो एक्सपेंडिचर ऑन कॉफी वो हमारा था कितना, तो रुपीस एक्स इंटू वाई। ये चीज समझ आ रही है भाई? अगर कोई चीज दो रुपए की थी, ठीक है, और मैं अगर उसको हंड्रेड कंज्यूम करता था, मतलब ऐसा समझ लीजिए कि एक टॉफ़ी दो रुपए की थी, अगर मैं हंड्रेड टॉफ़ीज खाता था तो इसका मतलब पहले मैं खर्चा कितना करता था, तो hundred into two is two hundred rupees. Clear है? तो ये मैं खर्चा करता था। अब मैं बोल रहा हूं कि एक्सपेंडिचर फिक्स है, तो एक्सपेंडिचर अब फिक्स कर देते हैं। क्लियर? और यहां पे मैं आपका इस चीज का जो कॉफी का प्राइस है उसको इंक्रीज कर देता हूं। तो if if price of coffee if price of coffee यहां पे हम देखें तो अब प्राइस ऑफ कॉफी ये क्या बोल रहा है, तो ये कह रहा है कि प्राइस ऑफ कॉफी इंक्रीज हो गई है, इंक्रीज्ड बाय थर्टी परसेंट। कितना इंक्रीज हो गई? थर्टी परसेंट। तो that means क्या मैं ये बोल सकता हूं कि कोई चीज पहले एक्स रुपीस की आती थी या उसका प्राइस पहले एक्स रुपीस था, अब ये बढ़ गया, कितना बढ़ गया? इसी एक्स का थर्टी परसेंट रेट बढ़ गया।
क्लियर? तो इस चीज को सॉल्व करने पे आप देखेंगे ये आ जाएगा x plus thirty x by hundred, और इसका अगर एलसीएम लेके ऐड करेंगे तो ये आ जाएगा one thirty x by hundred. Clear है? तो अब रेट बढ़ गए हैं, ठीक है, ये इंक्रीज्ड प्राइस है, तो यहां पे मैं लिख देता हूं ये इंक्रीज्ड प्राइस है। अब जैसे ही प्राइस इंक्रीज हुआ तो कॉमन सी बात है कि मैं क्वांटिटी कम यूज करने लग जाऊंगा। पहले मैं हंड्रेड टॉफीज खाता था, हो सकता है अब दो रुपए वाली जो चीज है वो बढ़ चुकी है, तो अब नंबर ऑफ टॉफीज जो है वो कम आए। तो इधर देखिए रिड्यूस, रिड्यूस मैं कहूंगा रिडक्शन इन कंजप्शन कितना होगा, ठीक है। तो रिडक्शन अगर मुझे देखना है, रिडक्शन इन कंजप्शन, तो ये रिडक्शन इन कंजप्शन होगा कितना? तो इसके लिए हम क्या कहेंगे कि हमारा जो एक्सपेंडिचर है वो तो फिक्स है, हमारा एक्सपेंडिचर फिक्स है, बट, बट हमारा जो इंक्रीज्ड प्राइस है उसको जब मैं डिवाइड करूंगा तो यहां पे अगर मैं one thirty x by hundred कर दूं और इस चीज को सॉल्व करूं तो ये मेरा नंबर्स में आ जाएगा रिडक्शन इन कंजप्शन, कितना मुझे अपना कंजप्शन रिड्यूस करना पड़ेगा। तो ये वैल्यू हमारी निकल के आएगी x y multiplied with hundred upon one thirty x, और x से ये x कट जाएगा, जीरो से ये जीरो कट जाएगा, तो ये वैल्यू आएगी टेन वाई अपॉन थर्टीन। और इसको थोड़ा सा और डेसिमल में ले आऊं तो ten y upon thirteen decimal में तो नहीं आएगा, एक काम करिए इसको ऐसे ही रहने देते हैं। क्लियर है? तो टेन वाई बाय थर्टीन ये नंबर्स में आया है, मुझे इतनी क्वांटिटी कम लेनी चाहिए, कितनी क्वांटिटी कम लेनी चाहिए वो मैंने निकाल लिया, ठीक है। अब परसेंटेज में निकालना है तो reduction in percentage, reduction of consumption in percentage अगर मुझे कैलकुलेट करना है तो देखिएगा पहले कोई चीज मैं y यूज करता था, कितनी यूज करता था y, इसमें से मुझे कितनी क्वांटिटी कम यूज करनी पड़ेगी तो वो है टेन वाई बाय थर्टीन और इनिशियली डिवाइडेड विथ y, ठीक है, इनिशियल कितना था y। तो ये रिडक्शन इन कंजप्शन क्योंकि परसेंटेज में निकालना है तो आपको रिड्यूस्ड अमाउंट डिवाइडेड विथ कितना पहले आप कंज्यूम करते थे इंटू हंड्रेड अगर आप सॉल्व करेंगे आपकी वैल्यू निकलती हुई आपको दिख जाएगी। इसको अगर मैं सॉल्व करता हूं तो ये आ जाएगा thirteen y minus ten y upon thirteen और यहाँ पे ये आ जाएगा three y upon thirteen multiplied with one upon y into hundred.
और ये वैल्यू मुझे देगा y से y कट कर दीजिए 300 बाय थर्टीन परसेंट, 300 बाय थर्टीन परसेंट। इसको आप लोग सॉल्व करिए, 300 बाय थर्टीन फ्रैक्शन का आंसर 23 या 24 के आसपास वैल्यू आ रही है। आप मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में कि आपका ये आंसर आ रहा है क्या, 23.7 समथिंग आना चाहिए, ठीक है, या 23.07 के आसपास ये वैल्यू आएगी। क्वेश्चन नंबर 20 का आंसर ये आ चुका है, बट फ्रैक्शन में आया है, आप इसको डेसिमल में कन्वर्ट करके आंसर दे दीजिए। क्लियर है? चलिए तो मूव करते हैं अब हम क्वेश्चन नंबर 21 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है एक वॉशिंग मशीन को मैं खरीद के लाया 16,200 रुपए में, तो cost price, cost price of washing machine, किसकी कॉस्ट प्राइस है? वॉशिंग मशीन की कॉस्ट प्राइस कितनी है? तो वो थी रुपीस 16,200 की वॉशिंग मशीन। इसके ऊपर ये कह रहा है मैंने 450 was spent on its transportation, और वो मशीन मैं जहां से खरीद के लाया घर तक लाने में या दुकान तक लाने में जो ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट लगा है, ठीक है, तो cost of transportation, cost of transportation गाड़ी से जो मैं लेकर आया, तो ये आपका ट्रांसपोर्टेशन का जो कॉस्ट है वो कह रहा है रुपीस 450 रुपये लगे। तो इसका मतलब प्रोडक्ट का टोटल कॉस्ट प्राइस कितना है, टोटल कॉस्ट प्राइस वो मशीन मुझे कितने की पड़ी, तो total cost price of washing machine ये आपकी आ जाएगी। तो cost price of total, total cost price आ जाएगी हमारी rupees 16,200 एडेड विथ 450। वो मशीन मुझे कितने की मिलेगी, तो वो मशीन मुझे मिलेगी 16,450 रुपये में। क्लियर है, मुझे इतने की मिली है मशीन। अब ये कह रहा है at what price should it be sold. अब मैं चाहता हूं इस मशीन को बेच दूं, ठीक है, और बेचने पे मुझे प्रॉफिट परसेंट मिलना चाहिए, गेन परसेंट। अगर मैं चाहता हूं कि मैं गेन कमाऊं कितने का, 25% का, तो आप ये बताइए, ये पूरी चीज आपको गिवन थी, ठीक है, ये पूरा पार्ट आपको गिवन था, तो टू फाइंड मैं ये मशीन कितने में बेचूं, to find the selling price, the selling price of washing machine, selling price of washing machine, चलिए अब इस चीज को सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, तो इस चीज को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि गेन परसेंट का फॉर्मूला क्या होता है। तो यहाँ पे हम बोलेंगे एज we know, जैसा कि हमें पता है कि गेन परसेंट का फॉर्मूला होता है कितना गेन किया और टोटल कॉस्ट प्राइस कितना था इनटू हंड्रेड। ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, ठीक है। गेन परसेंट निकालना है तो गेन परसेंट निकालने के लिए गेन अपॉन सीपी इंटू हंड्रेड। इसलिए मैं सेवन्थ क्लास के स्टूडेंट को हमेशा कहता हूं कि आप एट्थ क्लास की स्टडी को चालू कर दीजिए, है ना। एट्थ क्लास में एक चैप्टर है कंपेयरिंग क्वांटिटी, हमेशा आपको लाइफ टाइम में ये एट्थ चैप्टर आने वाला है। तो गेन परसेंट परसेंटेज में निकालनी है चीजें, तो जिस भी चीज का परसेंटेज निकालना है वो हमेशा न्यूमरेटर में रहेगा गेन अपॉन सीपी, ठीक है। सीपी हमेशा इनिशियल वैल्यू, तो कॉमन सी बात है आपने कुछ लागत लगाई होगी तो उसी पे आपको फायदा हुआ होगा, कितना फायदा हुआ। और आपको ये चीज पता है कि गेन का मतलब क्या होता है। तो गेन का मतलब होता है जब मेरी सेलिंग प्राइस बड़ी होती है as compare to cost price, तो ये गेन का फॉर्मूला होता है, क्लियर। और ये फॉर्मूला गेन परसेंटेज का होता है। गेन को उठा के अगर इस फॉर्मूले में मैं डालता हूं तो देयरफॉर गेन परसेंट का एक नया फॉर्मूला बनता है SP minus CP upon CP multiplied with hundred. ये कैसे आया, तो अगर आप अगेन ध्यान से देखें तो यहां पे देखिए गेन अपॉन सीपी, गेन का फॉर्मूला था एसपी माइनस सीपी, उस एसपी माइनस सीपी को मैंने न्यूमरेटर में डाला है, क्लियर। अब यहां से आप ध्यान दीजिएगा कि गेन परसेंट आपको दिया 25%, तो यहां पे 25 आएगा, which is equals to selling price कितने में बेचूं तो मुझे नहीं पता, let the selling price be x minus machine मुझे मिली थी कितने की, तो 16,450 की, अपॉन 16,450 मल्टीप्लाइड विथ 100, ये टोटल कॉस्ट प्राइस, क्लियर है। तो 16,450 की मशीन फाइनली मेरी शॉप पे आई थी, मैं अब कितने में आगे बेचूं, तो यहां पर इसको आप x निकाल सकते हैं। तो देखिए ये 16,450 25 के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो 25 मल्टीप्लाइड विद 16,450 upon 100 which is equals to x minus 16450। ऐसे ये चीज आएगी। अब इस चीज को अगर मैं सॉल्व करता हूं तो देखिए जीरो से ये जीरो कट गया, ठीक है, और ये फाइव से कट सकता है। एक काम करते हैं, अभी हम नहीं कट करते, तो यहाँ पे ये आ जाएगा, मल्टीप्लाई करके हम आंसर लिख देते हैं। तो रफ वर्क में कर लेते हैं, वन सिक्स फोर फाइव में आपको मल्टीप्लाई करना है ट्वेंटी फाइव को, तो ये आ जाएगा five into five is twenty five, two, four into five is twenty, twenty two, five into six is thirty, thirty two, और ये आ जाएगा eight double two five cross two into five is ten, ten का zero carry one, nine, two into six is twelve, twelve का टू कैरी वन, थ्री। तो ये वैल्यू आएगी फाइव टू इलेवन, इलेवन का वन कैरी वन, नाइन और टेन और इलेवन, इलेवन का वन कैरी वन, ये आ जाएगा four one one two five. तो ये आ जाएगा four one one two five upon ten, और ये माइनस की वैल्यू इधर प्लस हो जाएगी, तो ये आ जाएगा one sixty four five zero. Clear? और ये निकल के आएगा आपका x। तो आपको मशीन कितने में बेचनी है ये यहाँ पे पता चलेगा। ठीक है, एक काम करते हैं, इसको डेसिमल में अगर कन्वर्ट करेंगे तो ये हो जाएगा four one one two point five added with one six four five zero is equals to x, और x की वैल्यू फाइनली आ रही है point five, zero plus two is two, five plus one is six, four plus one is five and six plus four is ten, ten का जीरो कैरी वन टू। ये वॉशिंग मशीन आपको बेचनी होगी कितने की, तो twenty thousand five hundred sixty two point five rupees में। जो मशीन आप खरीद के लाए थे सोलह हजार चार सौ पचास की, उसको आपको बीस हजार पांच सौ बासठ रुपए आसपास अप्रोक्सीमेटली आपको बेचनी पड़ेगी, तो आपको ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट होगा। मैं पूरी उम्मीद करता हूं आपको ये चीजें बहुत अच्छे से समझ आ रही होंगी। तीन मार्क्स का क्वेश्चन था, आपको क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन एक अलग क्वालिटी का यहाँ पे मिला, या मैं कहूंगा एक अलग आ, देखने को मिला। क्लियर? चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू क्या कह रहा है, the product of two rational numbers. कोई दो रैशनल नंबर्स हैं, उन दोनों रैशनल नंबर्स का जो प्रोडक्ट है मतलब मल्टीप्लिकेशन, ठीक है, वो प्रोडक्ट है ये। If one of them the number is this then find the other number. Easy है, मैं क्या बोल रहा हूं देखिएगा। सबसे पहले आप यहां पे गिवन लिखिए, तो ये बोल रहा है the product of the product of two numbers is equals to minus twenty four upon thirty nine. If one number, if one number is equals to minus eight by thirteen, ठीक है, तो अदर नंबर will be, अगर एक नंबर ये है तो therefore let other number will be, दूसरे नंबर को मैं बोलता हूं कि ये x होगा। क्लियर? कोई भी एक वेरिएबल ले लेते हैं, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन ये है, तो मैं कह सकता हूं कि x जब मल्टीप्लाई हो रहा है माइनस एट बाय थर्टीन के साथ, तो ये वैल्यू मुझे दे रहा है minus twenty four by thirty nine. ये आपकी एक इक्वेशन बन गई।
क्लियर? अब यहाँ से मुझे x निकालना है और x के साथ माइनस एट बाय थर्टीन का जो रिलेशन है वो मल्टीप्लाई है। ये चीज जब इधर जाएगी तो डिवाइड में चली जाएगी, तो x की वैल्यू आएगी minus twenty four by thirty nine multiplied with thirteen upon minus eight. ये चीज जब इधर जाएगी तो रेसिप्रोकल हो जाएगी, वैसे जाएगी डिवाइड में और डिवाइड से हटेगी तो सामने मल्टीप्लाई होकर रेसिप्रोकल होकर आएगी। क्लियर है? माइनस से माइनस डिडक्ट हो गया तो ये प्लस हो गया और थर्टीन थ्री टाइम्स थर्टी नाइन होता है। क्लियर? और अगर मैं ट्वेंटी फोर और एट को देखूँ या नीचे थ्री को देखूँ तो फाइनली देखो x की वैल्यू क्या आ रही है। तो x की वैल्यू आ रही है three into seven is twenty one and three into eight is twenty four. तो x की वैल्यू आ रही है twenty four upon three multiplied with one by eight, three eight times is twenty four and eight से एट कटा तो x की वैल्यू आ रही है वन। इधर आप चीज को देखिएगा, अगर मैं वन से, ठीक है, x की वैल्यू क्या आई है वन, अगर मैं वन से मल्टीप्लाई करूँगा माइनस एट बाय थर्टीन तो यहाँ पे ये कह रहा है minus twenty four by thirty nine आएगा। क्लियर है? ऐसे ही कह रहा है, यस। तो यहाँ पे minus twenty four by thirty nine को भी, भी देखने पे ये दोनों चीजें अभी नीचे ऊपर नीचे थ्री से रिड्यूस हो रही थी। तो कुल मिला के मुझे x की वैल्यू निकालनी थी, x की वैल्यू आएगी वन। क्लियर है? तो इस तरीके से आपको करना था चीजों को सॉल्व, सिंपल था और कुछ यहाँ पे आपको नहीं करना था। मतलब अगर मैं थ्री मल्टीप्लाई करता तो यहाँ पे three into eight is twenty four and ये ऊपर नीचे क्योंकि कॉमन फैक्टर था, हाँ, तो यहाँ पे भी सिंप्लीफाई होगा तो ये माइनस एट बाय थर्टीन आएगा, x की वैल्यू वन आएगी। क्लियर? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन भी ट्वेंटी टू भी हमारा हो गया सॉल्व। चलिए बोर्ड कर लेते हैं क्लियर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखिएगा, अ रेक्टेंगुलर मार्बल टाइल, एक रेक्टेंगुलर मार्बल टाइल है, रेक्टेंगल शेप की एक टाइल है, इसका थ्री सेंटीमीटर बाय फिफ्टीन सेंटीमीटर, तो थ्री सेंटीमीटर बाय फिफ्टीन सेंटीमीटर का इसका लेंथ एंड ब्रेथ है। तो एक काम करते हैं, टाइल कुछ ऐसी दिख रही होगी, क्लियर है। ये अगर लेंथ में थर्टीन, अ, कितना ले लूं, थ्री सेंटीमीटर, और ये ले लूं अगर मैं फिफ्टीन सेंटीमीटर ब्रेथ, तो ऐसा दिया है, एक टाइल है। आप बताइए ऐसी कितनी टाइल हमें चाहिए? Find the number of tiles required to cover a floor. अगर मुझे एक फ्लोर कवर करना है जिसका मेजरमेंट 45 बाय 45 बाय 13 का है। तो यहाँ पर लेंथ आपको दी है 45 मीटर, ठीक है, और ये दिया है 13 मीटर। अब आप चीजों को समझिएगा, टाइल मुझे दी है सेंटीमीटर में, फ्लोर की लेंथ और ब्रेथ मुझे दी है मीटर में। तो सबसे पहले तो एक काम करते हैं कि 45 मीटर, तो एक मीटर क्योंकि 100 सेंटीमीटर के बराबर होता है, तो इस कारण यहाँ पे 45 मीटर जो है ये 45 इंटू हंड्रेड हो जाएगा, तो ये 4500 सेंटीमीटर आएगा। ऐसे ही अगर ब्रेथ में कैपिटल बी 13 मीटर ले रहा हूं तो ये हो जाएगा 1300 सेंटीमीटर। अब आप देखिएगा क्या समझ आया इससे। इससे ये समझ आया कि एक टाइल की लेंथ और एक टाइल की जिसकी ब्रेथ सेंटीमीटर में दी थी, फ्लोर को हमने कन्वर्ट करके सेंटीमीटर में उसके डायमेंशंस को ले आए। और इसी चीज को आपको यहां लिखना भी है, तो यहां लिख लेता हूं मैं सॉल्यूशन। इधर देखिएगा, length of a tile, length of a tile is equals to 3 centimetre, breadth of a tile, एक टाइल की जो ब्रेथ है वो आपको दी है 15 centimetre. Clear? Therefore area of, area of tile is equals to 3 into 15 centimetre square. तो ये आ जाएगा आपका 3 इंटू 5 इज 15, 15 का 5 कैरी 1, 45 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आपके पास एरिया ऑफ वन टाइल आ गया। क्लियर है? इसको बॉक्स में डाल देते हैं। इसके बाद समझिएगा, ब्लू पेन से मैं समझा रहा हूं। Now length of floor, length of floor is equals to, जिस फ्लोर पे टाइल लगनी है उसका लेंथ दिया है 45 metre, which is equals to 45 into 100 centimetre. तो ये आ जाएगा 4500 centimetre. Similarly, similarly breadth of floor, breadth of floor भी आपको मीटर में दिया है, ये आपको दिया है 13 metre which is equals to 1300 centimetre. और यहां से एरिया ऑफ फ्लोर निकाल लेते हैं, तो area of floor is equals to 4500 इंटू थर्टीन हंड्रेड, तो 4500 मल्टीप्लाइड विथ 1300 सेंटीमीटर स्क्वायर, ये भी सेंटीमीटर स्क्वायर में ही आना चाहिए। अब यहां पर 45 को अगर मैं 13 से मल्टीप्लाई करता हूं तो 45 जब 13 से मल्टीप्लाई होगा, या आप ऐसा बोल लीजिए, इसको सॉल्व करने में हम टाइम वेस्ट नहीं करते, इसको ऐसे ही रहने दीजिए, ठीक है। तो एरिया ऑफ फ्लोर को हम बॉक्स में डाल देते हैं। अब सर ऐसे क्यों रहने दिया, तो मैं आपको समझा रहा हूं, देखिएगा। अब क्या मैं ऐसा कर सकता हूं कि number of tiles required, number of tiles required is equals to area of floor, ये बड़ा था तो area of floor divided with area of one tile कर दूंगा। और ऐसा करने पे ये, ये एक्सप्रेशन, ये मैं इक्वेशन बनाऊंगा, ठीक है। ऐसा करने पे मेरे पास नंबर ऑफ टाइल्स आ जाएंगी। तो let the number of tiles be n, तो n is equals to area of floor is 4500 multiplied with 1300 upon 45। इस ऊपर वाले न्यूमरेटर की वैल्यू भी सेंटीमीटर स्क्वायर में थी, ये भी एक टाइल का एरिया सेंटीमीटर स्क्वायर में था, तो सेंटीमीटर स्क्वायर से सेंटीमीटर स्क्वायर हो जाएगा अलग, और 45 से ये 4500 अलग हो जाएगा, तो n की वैल्यू आएगी 1000 या 100, सॉरी 45 वन टाइम्स इज 45, तो 100 मल्टीप्लाइड विद 1300, और ये n हमारा आ जाएगा 130000, मतलब 1,30,000 टाइल्स का यूज होगा इस फ्लोर को कवर करने के लिए। 1,30,000 टाइल्स, क्लियर है। तो यहां पर 100 को 1300 से मल्टीप्लाई करके 13 के बाद 4 जीरो मैंने लगा दिया। बस ये था क्वेश्चन, आसान क्वेश्चन था, क्वेश्चन नंबर 23, 3 मार्क्स का। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 24 को देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 24 और यहां से चालू हो जाता है आपका सेक्शन डी। तो सेक्शन सी तक हम कर चुके हैं कवर, क्लियर। और सेक्शन डी जो है वो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं स्टार्ट। अब यहां पर आपको क्वेश्चन नंबर 24 दिया है, इसको देख लेते हैं क्या दिया है। तो क्वेश्चन नंबर 24 में कह रहा है सिंप्लीफाई करिए, यहीं से करना चालू करते हैं। देखिएगा मुझे बोला है 13 multiplied with 256 multiplied with 3 raise to the power of 4 upon 13 whole raise to the power of 4 multiplied with 8 raise to the power of 3 multiplied with 3 raise to the power of 2, divide का symbol 1 upon 2 raise to the power of 6, ऐसे लिखा है।
तो ये दिया हुआ सवाल मैंने वैसे का वैसे ही कॉपी कर दिया। इसके बाद पहला स्टेप देखो, ऊपर भी 13 है नीचे भी 13 है, तो क्या मैं इस चीज को ऐसा लिख सकता हूं कि 13 upon 13 raise to the power of 4, ये मल्टीप्लिकेशन का साइन, और 256 को ध्यान से देखिएगा, अगर 256 के मैं फैक्टर निकालता हूं तो 2 1 times is 2, 2 2 times is 4, 2 8 times is 16, 2 6 times is 12, 2 4 times is 8, 2 3 times is 6, 2 2 times is 4, 2 1 times is 2, 2 6 times is 12, 2 8 times is 16, 2 4 times is 8, 2 2 times is 4 and 2 1 times is 2। तो 256 के फैक्टर 1 2 3 4 5 6 7 8, सिमिलर फैक्टर है, तो इसको मैं लिख सकता हूं 2 raise to the power of 8 upon, ये जो बेस में लिखा है 8, इस 8 को मैं लिख सकता हूं 2 raise to the power of 3 whole raise to the power of 3, फिर मल्टीप्लिकेशन का sign 3 raise to the power of 4 upon 3 raise to the power of 2, और ये डिवाइड का साइन है तो इसको मैं मल्टीप्लाई में चेंज कर देता हूं, ये रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 2 raise to the power of 6 upon 1। ये आपकी स्टेप आ गई, क्लियर है? तो ये चीज आपको करनी है, बट रफ वर्क में करनी है क्वेश्चन के सामने। अभी मैं स्पेस को कर देता हूं क्लियर, क्लियर है? चलिए अब देखिएगा, ये आ गई आपकी पहली स्टेप। दूसरी स्टेप में मैं यहाँ पे लिखूंगा, मैंने फॉर्मूले पढ़े हैं a raise to the power of m upon a raise to power of n को हम लिख सकते हैं a raise to the power of m into n, sorry m minus n, तो यहाँ पे आ जाएगा m माइनस एन। एक ये वाला फॉर्मूला हम यूज करने वाले हैं, एक और फॉर्मूला यूज करेंगे, वो हमने पढ़ा a raise to the power of m whole raise to the power of n which is equals to a raise to the power of m into n. एक ये वाला फॉर्मूला यूज करने वाले हैं, क्लियर? इन दो फॉर्मूले का यूज हम अगर इस स्टेप में करते हैं तो देखिएगा ये स्टेप आपकी बन जाएगी कैसे, तो ये हो जाएगी 13 raise to the power of 1 minus 4, ठीक है, multiplied with 2 raise to the power of 8 upon 2 raise to the power of 3 into 3 is 9, clear, multiplied with 3 raised to the power of 4 minus 2 क्लियर? तो 3 raise to the power of 4 minus 2 into 2 raise to the power of 6, ये आ गई आपकी एक स्टेप। इसको सॉल्व करूंगा तो ये हो जाएगा 13 raise to the power of minus 3 multiplied with 2 raise to the power of 8 minus 9, ठीक है, और ये plus 6 multiplied with 3 raise to the power of 2। इसको सॉल्व करने पे ये आ जाएगा 1 upon 13 raise to the power of 3 multiplied with 2 raise to the power of 5 multiplied with 3 raise to the power of 2। ये 2 रेज टू पावर 5 कैसे आया? तो 8 माइनस 9 होता है minus 1, minus 1 plus 6, तो minus 1 plus 6 is plus 5। ये हो जाएगा आपका 2 raise to the power of 5 multiplied with 3 raise to the power of 2 upon 13 raise to the power of 3। अब आप चाहें तो इसी को आंसर देकर आ जाइए, और सिंप्लीफाई करने को बोला है तो सिंप्लीफाई कर दीजिए। देखिए 2 रेज टू पावर 5 का मतलब है 2 जो है वो 5 बार मल्टीप्लाई हुआ है, और 3 स्क्वायर का मतलब है कि 3 इंटू 3 है, और 13 क्यूब का मतलब है कि 13 मल्टीप्लाइड विद 13 मल्टीप्लाइड विद 13 है। तो आप इसको सॉल्व करिए और मुझे आप आंसर बताएंगे। तो यहाँ पे जैसे मैं आपको बताता हूँ, 2 into 2 is 4, 4 into 2 is 8, 8 into 2 is 16, 16 into 2 is 32, 32 into 9 upon 13 का क्यूब। तो ये 13 का क्यूब आप निकाल लीजिए, क्लियर है। और फाइनली आप फ्रैक्शन में आंसर दे सकते हैं, और ऐसे भी छोड़ आएंगे तो कोई दिक्कत नहीं, हम ऐसे भी आंसर दे के आ सकते हैं। क्लियर? यहाँ पे एक फॉर्मूला लिखना मत भूलिएगा, वो formula a raise to the power of minus m is equals to 1 upon a raise to the power of m। इस फॉर्मूले का यूज किया है। कोई भी नंबर, कोई भी बेस अगर उसकी पावर में नेगेटिव साइन है तो उस नेगेटिव को रिमूव करने के लिए हम रेसिप्रोकल कर देते हैं। क्लियर है? तो ये चीज मैंने यहाँ पे की है। बाकी यहाँ पे ये एक स्टेप थी, ये एक स्टेप थी, ये एक स्टेप थी और ये एक स्टेप थी, तो ये आपका आंसर है। क्लियर है? चलिए मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर 25 देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 25 लॉन्ग आंसर टाइप वैरायटी में क्या कह रहा है? ये कह रहा है a piece of a cardboard is 12 centimetre by 6 centimetre, 12 centimetre by 6 centimetre. The shaded regions are cut due to form a shape ABC. तो यहाँ पे ये देखिए शेप देख लेते हैं ए बी सी। अच्छा A B C, C D E और फिर ये कह रहा है ई एफ जी, तो ई एफ यहां होना चाहिए था, E F G and G H A which are semicircles, then find the perimeter of the shape and area of the shape. तो यहां पे ये कह रहा है अगर इस चीज को मैं कट करके अलग निकाल दूं ये ऐसा बोलना चाह रहा है, ठीक है। अगर इन चीजों को मैं कट करके अलग निकाल दूं तो आप बताइए ये जो बीच में फिगर बना है इसका एरिया क्या है। क्लियर? अब इसका एरिया बताना है और दूसरा आपसे बहुत क्लियरली बोला है कि A B C, C D E, E F G, G H A which are semi circle. तो जी एच ए एक सेमी सर्कल है, ई डी सी एक सेमी सर्कल है, उसके बाद यहाँ पर ए बी सी ये पार्ट और ये पार्ट मिला के एक सेमी सर्कल है। क्लियर है? तो ए बी सी एक सेमी सर्कल है, मतलब ये जो कर्व बना है ये एक सेमी सर्कल है, ये ऐसा बोल रहा है। यहाँ पे भी एक सेमी सर्कल है, ये भी अपने आप में एक सेमी सर्कल है और ये भी एक अपने आप में सेमी सर्कल है। ये सेमी सर्कल का डायमीटर दिया है फोर सेंटीमीटर और इस सेमी सर्कल का डायमीटर दिया है सिक्स सेंटीमीटर। मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ इस चीज को समझना। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सॉल्यूशन। सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देता हूँ कि आपको लेंथ और ब्रेथ दी है कार्डबोर्ड की, तो लेंथ ऑफ कार्डबोर्ड, क्लियर? तो लेंथ ऑफ कार्डबोर्ड मुझे दिया है इन्होंने ट्वेल्व सेंटीमीटर और मुझे ब्रेथ ऑफ कार्डबोर्ड दी है, तो ब्रेथ ऑफ कार्डबोर्ड मुझे दी है इन्होंने कितनी, ये इन्होंने दी है मुझे सिक्स सेंटीमीटर। तो इससे ये समझ आता है कि मैं जो टोटल कार्डबोर्ड ले रहा हूं उसका एरिया, तो area of cardboard, area of cardboard कितना है, और इसको मैं एक बॉक्स में डाल दूंगा। तो एरिया ऑफ कार्डबोर्ड है twelve into six centimetre square, clear? और ये आ जाएगा area of cardboard is equals to कितना आएगा, तो ये आएगा ट्वेल्व, ट्वेल्व का two carry one, seventy two centimetre square. ये कार्डबोर्ड मैं यूज कर रहा हूं, ठीक है। अब इस कार्डबोर्ड में से सबसे पहले तो मुझे एक सर्कल काट के निकालना है जिसका डायमीटर फोर सेंटीमीटर है। ये एक सेमी सर्कल है, ये एक सेमी सर्कल है, ठीक है। तो सबसे पहले अगर इन दोनों सेमी सर्कल्स को मैं देखूं <coughs> तो ये सेमी सर्कल का डाया दिया है फोर सेंटीमीटर, इस सेमी सर्कल का डाया दिया है फोर सेंटीमीटर। ये दोनों सेमी सर्कल एक साथ ज्वाइन होंगे तो एक सर्कल बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिएगा area of circle, area of circle अगर मैं देखूं with radius, with radius equal to two centimetre. अब ये टू सेंटीमीटर कहां से आया, तो ये डाया दिया फोर सेंटीमीटर। एक काम करिए यहाँ पे डाया लिख दीजिए, जो दिया हुआ पहले वो लिख लेते हैं। Area of circle with diameter, with diameter equal to four centimetre. अब एरिया ऑफ सर्कल होता है पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अब पाई आर स्क्वायर ये हमें पता है एरिया ऑफ सर्कल है।
एरिया ऑफ सर्कल, ठीक है। इस एरिया ऑफ सर्कल को भी मैं हाईलाइट कर देता हूं बॉक्स के अंदर। तो डायामीटर जिसका 4 सेंटीमीटर है, तो इस केस में जो रेडियस होगा, तो therefore radius will be, therefore radius will be 2 centimetre. तो एरिया ऑफ सर्कल एक आ जाएगा, area of circle is equals to 3.14 multiplied with 2 into 2 is 4, और ये आ जाएगा 4 into 4 is 16, 16 का 6 कैरी 1, 5.4 into 3 is 12, तो 12.56 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये एरिया ऑफ सर्कल आया, area of circle with radius 2 of radius 2 centimetre के साथ। क्लियर? अब देखिएगा, एक तो ये सर्कल कट के निकाला है हमारा, दूसरा हमारा एक सर्कल और निकलेगा। अगर आप ध्यान से देखें तो एक सर्कल ये सेमी सर्कल है अंदर की तरफ, ये जो पार्ट है ना ये इन्होंने कहा है सेमी सर्कल है, ठीक है। अब ये सेमी सर्कल दो आपस में मिला दें तो एक सर्कल होगा। तो area of circle, area of circle with dia, with diameter equal to यहां पे डायामीटर, तो देखिए इधर भी एक सर्कल, इधर भी एक सर्कल, मतलब सेमी सर्कल, ये मिलके एक सर्कल बनाएंगे जिसका डायामीटर, ये ब्रेथ दी है 6 सेंटीमीटर, तो 6 सेंटीमीटर, ठीक है। तो देयरफॉर एरिया या therefore radius is equals to, यहां पे मैं कर देता हूं कि रेडियस क्या आएगा, तो therefore radius is equals to 3 centimetre. तो area of circle with radius 3 centimetre, with radius 3 centimeter is equals to 3.14 into 9. R square का मतलब 9, 3 into 3 is 9, और ये आ जाएगा आपका 9 into 4 is 36, 3 carry, 9 into 1 is 9, 12, 12 का 2 carry 1, 9 into 3 is 27, 28.26 centimeter square. तो एक तो हमारा ये वाला एरिया, ठीक है, एक हमारा ये वाला एरिया, बस और कुछ यहां हमें नहीं दिख रहा, ठीक है। तो हम कहेंगे finally the area of figure जो हमें चाहिए था, तो एरिया ऑफ फिगर निकालने के लिए हम बोलेंगे पूरी कार्डबोर्ड 72 में से आप माइनस कर दीजिए 12.56 को, और यहां से आप ये भी माइनस कर दीजिए 28.26 को, तो ये आपकी एरिया ऑफ फिगर आएगा सेंटीमीटर स्क्वायर में।
क्लियर है? इस चीज को देखिएगा, इसको सॉल्व करेंगे तो एरिया ऑफ फिगर हमारे सामने ये निकल के आ जाएगा। तो देयरफॉर एरिया ऑफ फिगर जो यहाँ पे बन रहा है, चार सेमी सर्कल दिख रहे हैं, ये हमारा आ रहा है 72 माइनस 12.56, तो ये आ जाएगा 72 माइनस, इन दोनों को अगर ऐड कर दूं तो ये हो जाएगा 6 प्लस 6 इज 12, 12 का 2 कैरी 1, और ये हो जाएगा 6 7 8, यहाँ पे पॉइंट आठ नौ दस, दस का 0 कैरी 1, तीन और चार, फोर्टी पॉइंट एट टू, तो ये आ जाएगा 72 माइनस फोर्टी पॉइंट एट टू, और ये आ जाएगा 10 में से 2 गए 8, 9 में से 8 गए 1, ठीक है, 12 ने कैरी दिया होगा तो 12 हुआ 1, ठीक है, और 7, 7 में से 4 गए तो ये बचा आपका 3, 71.18 सेंटीमीटर स्क्वायर। क्लियर है? तो इस तरीके से आप फाइनली एरिया ऑफ फिगर दे सकते हैं। कौन सा आपने फिगर का एरिया दिया है, तो मैं एक बार दोबारा आपको बना के दिखा देता हूं। आपने ये पूरे फिगर का जो ये सेंटर में बन रहा फिगर है जिसके बारे में ये लोग बात कर रहे थे, तो ये वो फिगर है। क्लियर है? तो इस तरीके से आप इसका फिगर दे रहे हैं जो सेंटर में बन रहा है, कट करके पीसेस अलग निकाल दिए आपने, तो ये आपका एरिया निकल के आ गया। तो मैं कहूंगा रियली 5 मार्क्स में सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस तरह की वैरायटी आपको देखने को मिल सकती है। डन, मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ। बोर्ड कर लेते हैं क्लियर। क्वेश्चन नंबर 26 देखिएगा, ये जो फिगर बना हुआ है अब पैरेललोग्राम ABCD, आपको बोला है ABCD एक पैरेललोग्राम है। अ स्क्वायर ADEF, आपको बोला है ADEF एक स्क्वायर है, ठीक है। And a quarter circle, quarter circle का मतलब होता है एक पूरे सर्कल का fourth part. A quarter circle AHGF, AHGF are given where AC is 12 centimetre, जहां पे AC की जो वैल्यू है ये 12 सेंटीमीटर है, CD की जो वैल्यू है वो 13 है, तो CD की वैल्यू जो है वो 13 सेंटीमीटर है। EF की जो वैल्यू है EF, तो EF जो है ये 5 सेंटीमीटर है, ठीक है। And angle CAD, angle CAD is equals to FAH 90 degree, ये सिंबल दिख रहा है हमें 90 डिग्री 90 डिग्री का, ठीक है। Then evaluate the perimeter और एंड एरिया ऑफ द फिगर, इस पूरे फिगर का एरिया और पेरीमीटर बताना है, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा डेफिनेटली मैं कहूंगा बड़ा सवाल है, तो हम पहले तो अलग-अलग पार्ट्स का सब कुछ चीजें यहाँ कैलकुलेट कर लेते हैं। देखना, अगर ई एफ 5 सेंटीमीटर है तो यहाँ पे एक स्क्वायर बन रहा है, तो इसका मतलब ए से लेके एफ तक ये भी 5 सेंटीमीटर होगा, और ये क्योंकि क्वार्टर सर्कल बोला है तो क्वार्टर सर्कल में मैं ये बोल सकता हूं कि एरिया जो है सर्कल का वो पाई आर स्क्वायर होता है। क्वार्टर सर्कल का मतलब pi r square divided by four कर दीजिए और ये रेडियस का काम करेगा फाइव सेंटीमीटर। तो इस सर्कल के लिए हम यहाँ पे वर्टेक्स सेंटर पॉइंट मान लेंगे और यहाँ पे सबसे पहले हम एरिया ऑफ सर्कल निकाल लेते हैं। तो एरिया ऑफ क्वार्टर सर्कल अगर मैं देखूं तो area of quarter circle is pi r square by four, done. और ये वैल्यू आ जाएगी 3.14 मल्टीप्लाइड विथ रेडियस इज 5, तो 5 का स्क्वायर अपॉन 4, और ये वैल्यू हमारी आ जाएगी 3.14 मल्टीप्लाइड विथ 25 अपॉन 4। इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा 314 और 25 का मल्टीप्लिकेशन, तो 5 इंटू फोर इज 20 और ये 7, 5 into three is 15 cross 2 into four is 8, 2 1 times is 2, 2 3 times is 6, तो 0 7 और 7 14 15, 15 का 5 कैरी 1 6 7 8 और 7, तो यहाँ पे ये आ जाएगा seven eight point five zero upon four, clear. और अपॉन 4 का मतलब seven eight five zero upon four का मतलब तो ये डिवाइडेड बाय 4 है, क्लियर। तो यहां पर ये आ जाएगा 4 1 टाइम्स इज 4, ठीक है, 7 में से 4 गए तो ये 3 और ये 8 उतर आया नीचे, और 38 4 9 टाइम्स इज 36, तो 4 9 टाइम्स इज 36, 8 में 6 गए 2 और ये 5 उतर आया, 4 इंटू सिक्स इज 24, तो ये आया 1 और 0, 4 2 टाइम्स इज 8, ये बचा 2.0, 4 इंटू फाइव इज 20। तो यहाँ पे डेसिमल में ये वैल्यू हमें दे रही है 1962.5, और ये डेसिमल हटा के क्योंकि हमने डिवाइड किया था तो अपॉन में अभी 100 भी है, क्लियर है। और ये आ जाएगा 19.625, तो एरिया ऑफ क्वार्टर सर्कल निकल आएगा 19.625 centimetre square. Area of quarter circle, इसको एक बॉक्स में डाल देते हैं।
दूसरी चीज, अब अगर ये रफ वर्क मैं हटा दूं तो रेड पेन का हम यूज कर लेते हैं और रेड पेन से आपको समझा देते हैं कि एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होगा यहाँ पे। तो एरिया ऑफ स्क्वायर भी निकाल के दिखा देते हैं, देखिएगा area of square is equals to side multiplied with side. Square में यहाँ पे 5 लिखा है तो 5 into five is twenty five, therefore area of square, तीन फिगर्स लगे हुए थे साथ में, तो area of square is what, 5 into five is twenty five, तो 5 मल्टीप्लाइड विथ 5 is 25 centimetre square. ये है आपका एरिया ऑफ स्क्वायर। चलिए इसको भी एक बॉक्स में डाल देते हैं। अब यहां पे हमारी बात हो रही है किसकी, किसकी, तो ये बात हो रही है पैरेललोग्राम की। तो हम यहाँ पे कहेंगे ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम है, इसका एरिया बताना है। तो area of parallelogram, parallelogram A B C D. और यहाँ पे आप एक चीज नोटिस करिएगा कि ए बी सी डी में ये अगर 13 सेंटीमीटर दिया है तो ये वाली जो साइड है ये हमें 5 सेंटीमीटर दी है, ये 5 है, ये 13 सेंटीमीटर है। यहाँ पे भी एक ट्राइंगल है, यहाँ पे भी एक ट्राइंगल है। पैरेललोग्राम में दोनों वर्टेक्स को आपस में ज्वाइन कर दिया, सी और ए को। तो जब इसको वर्टेक्स को ज्वाइन किया है अपोजिट वर्टेक्स को, तो ये डायगोनल है। और एक पैरेललोग्राम में डायगोनल जो है वो दो इक्वल, अ, मैं कहूँगा ट्राइंगल्स में बांटता है। तो यहाँ पे इस ट्राइंगल का एरिया का जब 2 टाइम्स कर देंगे तो एरिया ऑफ पैरेललोग्राम आ जाएगा। देखो area of parallelogram ABCD is equal to area of right triangle, area of right triangle, area of right triangle ADC, ADC added with, ठीक है। अब अगर यहां 90 डिग्री बन रहा है तो कॉमन सी बात है इधर भी अपोजिट में 90 डिग्री बनेगा, तो यहां पर ये भी होगा आपका एरिया ऑफ राइट ट्रायंगल। यहां हम ऐसा कर देते हैं 2 times of right triangle, 2 times of area of right triangle, area of right triangle. चलिए राइट ट्रायंगल का एरिया आपको पता है और वो होता है कितना, तो 2 times of half multiplied with base, base मैं ले लेता हूँ 5, ठीक है, और ऑल्टीट्यूड मैं ले लेता हूँ 12, तो 5 मल्टीप्लाइड विथ 12, क्लियर है। और ये 2 से ये 12 कटा 6 टाइम्स, तो 5 इंटू सिक्स इज 30 और 30 इंटू 2 इज 60, तो ये आ जाएगा 60 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आ गया हमारा एरिया।
तो तीन एरिया निकल के आए क्योंकि तीन फिगर्स आपस में कॉम्बिनेशन में थे। अब अगर आप ध्यान से देखें तो ये मैं अगर सब हटा दूं तो जो फिगर आपके सामने बन रहा है वो कुछ इस प्रकार से बन रहा है। ये पैरेललोग्राम लगा है, यहाँ पे एक स्क्वायर लगा है और यहाँ पे एक क्वार्टर लगा है, ठीक है। तो सर्कल का क्वार्टर लगा है। अब इस फिगर का अगर ये जैसे बात कर रहा है कि यहां पर ये स्क्वायर लगा था, तो इस फिगर में अगर मैं ये हटा दूं तो ये फिगर का आपका एरिया कैसे निकलेगा? इस फिगर का पूरे का एरिया जो है वो इन सब का एडिशन है तीनों का। Therefore total area, total area is what? तो टोटल एरिया हमारा हो जाएगा 19.625, ठीक है, प्लस 25 प्लस 60, और ये वैल्यू हमारी आ जाएगी। तो देखना 70, 80, 90, 95, 95 प्लस 9, तो 95 प्लस 5 इज 100 और 104, तो ये आ जाएगा 104.625। आप ऐड भी करके देख सकते हैं कैसे। तो देखो 0.625 पॉइंट के बाद कुछ नहीं है, डेसिमल के बाद कुछ नहीं है, तो 0.625 तो वैसे ही आ गया। 9 प्लस 5 इज 14, 14 का 4, कैरी 1, 2 और 2 4, 4 और प्लस 6 इज 10, तो 104.625 सेंटीमीटर स्क्वायर। ये आपसे पूछा था टोटल एरिया, ये है आपका मेन आंसर। अच्छा, यहां पे इतना काम करने का मैं कहूंगा 1 मार्क्स, 1 मार्क्स, 1 मार्क्स या हाफ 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 हाफ, ऐसा अगर आप माने तो यहां पर 1 और 2 मार्क्स तो ये हो गए, 2 मार्क्स या 3 मार्क्स आपको मिलेंगे पेरीमीटर निकालने के लिए। तो अभी तो सिर्फ एरिया निकला है, अभी इसका पेरीमीटर भी निकालना है। और पेरीमीटर मतलब सम ऑफ ऑल बाउंड्रीज, यहां से यहां, यहां से यहां, फिर ये सरकमफ्रेंस भी देखना पड़ेगा, फिर ये भी ऐड करना पड़ेगा, ये भी ऐड करना है और ये भी ऐड करना है। क्लियर है? तो एक काम करते हैं कि इस फिगर को हटा देते हैं और अब पेरीमीटर बताते हैं इसका। तो देखिए पेरीमीटर में ये 13 प्लस 5 प्लस 5 और प्लस 5, ये 13 और ये 5, और ये सरकमफ्रेंस वाला जो पार्ट है ये क्वार्टर पार्ट है, तो टोटल सरकमफ्रेंस का 4 डिवाइड कर देंगे, मतलब 2 पाई आर सरकमफ्रेंस होता है सर्कल का, 2 पाई आर डिवाइडेड बाय 4 करेंगे तो पाई आर कैलकुलेट करना है यहाँ पर। तो ये देखिए पेरीमीटर क्या आएगा, तो टोटल पेरीमीटर ऑफ फिगर ये आपका आ जाएगा 5 प्लस 13 प्लस 5 प्लस 5 प्लस ये वाला पार्ट आएगा पाई आर प्लस और ये वाला पार्ट आएगा 5 क्लियर है? तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः, एक दो तीन चार पाँच छः, ये वाला थर्टीन भी ऐड होगा, ये आपका पेरीमीटर हो जाएगा। और पेरीमीटर यहाँ पे फाइनली निकल के आ रहा है five plus five is ten, ten plus thirteen is twenty three, twenty three plus ten is thirty three और thirty three plus three is thirty six plus ten is forty six. तो forty six plus three point one four multiplied with five, pi r की वैल्यू। तो रेडियस था फाइव, इस पार्ट के लिए रेडियस था फाइव, डन। तो ये आपकी वैल्यू आ जाएगी forty six added with five into four is twenty, two carry seven point, तो फिफ्टीन पॉइंट सेवन जीरो, और ये ऐड होगा तो ये आ जाएगा पॉइंट सेवन जीरो, पाँच पाँच दस ग्यारह, ग्यारह का एक कैरी वन, पाँच और छः, इकसठ पॉइंट सेवन जीरो सेंटीमीटर ये लेंथ निकल के आ जाएगी, आउटर बाउंड्री का पेरीमीटर निकल के आ जाएगा। तो मैं ऐसा बोलूंगा डेढ़ मार्क्स आपको यहां मिल जाएगा, ठीक है। तो डेढ़ और हाफ दो मार्क्स, ठीक है, तीन मार्क्स, और यहाँ पे दो मार्क्स फाइनली इतना काम जो स्टेप्स आपने लिखे उस चीज के, क्लियर है, चीजों को समझने के, टोटल एरिया निकालने का और हाफ मार्क्स पकड़ लीजिए, क्लियर। तो इस तरीके से आपने क्वेश्चन नंबर 26 जो कि फाइव मार्क्स का क्वेश्चन था सेक्शन डी के अंदर आपने कर दिया है सॉल्व। अब मूव करते हैं सेक्शन डी में ही क्वेश्चन नंबर 27 को देखते हैं। ये कह रहा है मेरे ए की वैल्यू ये है, मेरे बी की वैल्यू ये है, सी की वैल्यू ये है, आप बताइए two A minus three B plus C की वैल्यू क्या होगी। Find the value of two A minus three B plus C. तो इसकी वैल्यू क्या है देखिएगा, अगर मेरे ए की वैल्यू, ए की वैल्यू है two A square minus four B plus one और बी की वैल्यू है यहां पर four A square plus three B minus four और सी की वैल्यू है अगर six A square minus seven B plus four, तो हमें कैलकुलेट करना है two A minus three B plus C, ठीक है। उठाइए इन वैल्यूज को यहां पे सब्सटीट्यूट कर दीजिए। तो इन वैल्यूज को जब मैं यहां पे सब्सटीट्यूट करूंगा तो ये हो जाएगा टू टाइम्स ब्रैकेट में ए की वैल्यू है two A square minus four B plus one bracket close minus three B की वैल्यू है four A square plus three B minus four, clear. और फिर उसके बाद प्लस सी, तो प्लस सी, सी की वैल्यू है six A square minus seven B plus four.
ये मेरी c की वैल्यू है। डन। इसको सॉल्व करना है तो यहाँ सबसे पहले डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगाते हैं। Two into two is four, four a square minus two into four is eight, eight b plus two minus three into four is twelve, तो ये आ जाएगा minus twelve a square minus three into plus three b, तो ये आ जाएगा minus nine b minus three into minus four plus twelve plus six a square minus seven b और ये आ जाएगा प्लस फोर। अब लाइक टर्म्स को अरेंज कर लीजिए, तो थोड़ा सा अरेंजमेंट कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा अरेंजमेंट के लिए हम क्या करेंगे, तो यहाँ पे four a square minus twelve a square और प्लस सिक्स ए स्क्वायर को मैं अरेंज करके लिख दूंगा। तो four a square minus twelve a square, ठीक है, और प्लस सिक्स ए स्क्वायर ऐसा लिख दे। फिर उसके बाद minus eight b minus eight b, फिर उसके बाद माइनस नाइन बी, ये है आपका माइनस नाइन बी, फिर उसके बाद माइनस सेवन बी, तो ये है माइनस सेवन बी, फिर है कांस्टेंट की value plus two plus twelve, तो प्लस टू प्लस ट्वेल्व, और फिर है उसके बाद प्लस फोर। क्लियर? इन सब का आंसर ये आ जाएगा फोर माइनस ट्वेल्व, तो फोर माइनस ट्वेल्व करने पे ये आ रहा है minus eight, minus eight plus six, तो ये आ रहा है minus two a square, minus eight minus nine minus seven, तो ये इन तीनों टर्म को हमें ऐड करना है क्योंकि सिमिलर साइन है। तो आठ और आठ सोलह और सत्रह, सत्रह प्लस सात, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर, तो ये आ जाएगा माइनस ट्वेंटी फोर बी, फिर plus two plus twelve plus four, तो ये आ जाएगा plus two, two plus twelve is fourteen, fourteen plus four is eighteen, तो ये हमारा आंसर निकल के आ जाएगा। क्लियर है? बस इतना करना था और ये हमने कर दिया। डन। चलिए, तो यहां हो गया क्वेश्चन नंबर 27 भी सॉल्व। अब पेपर नंबर Paper 7 जो mock test paper आप देख रहे हैं, 5 मार्क्स सेक्शन डी में क्वेश्चन नंबर 27 को आपको मिलेंगे। 28 और 29 फाइनली दो आखिरी क्वेश्चन देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 28 में क्या कह रहा है, तो ये कह रहा है two cross roads each of width 10 metre cut at right angle through the centre of a rectangular park. इसका इतने कहने का मतलब है कि एक रेक्टेंगुलर पार्क है, ठीक है, ऑफ लेंथ 700 मीटर। इस रेक्टेंगुलर पार्क की जो लेंथ है 700 मीटर है और इसकी जो ब्रेथ है वो 300 मीटर है।
ठीक है, are parallel to its sides. Find the total area of the road, also find the area of the park excluding the cross roads. अब देखो ये क्या कह रहा है, ये एक पार्क है जिसकी लेंथ 700 मीटर है और जिसकी जो ब्रेथ है वो 300 मीटर है। इस पार्क के अंदर दो रोड है, एक रोड ऐसी है और एक रोड ऐसे निकल रही है, और इस रोड की जो विड्थ आपको दी है यहां से यहां पे और यहां से यहां पे, ये विड्थ आपको दी हुई है 10 मीटर की, तो ये 10 मीटर की विड्थ है और ये भी 10 मीटर की विड्थ है। क्लियर? और ये जहां से क्रॉस हो रही है सेंटर, पार्क के सेंटर में से हो रही है और ये 90 डिग्री के फॉर्मेशन पे है, तो ऐसा ड्राइंग बनेगा। ठीक है, आप बताइए, find the total area, the total area of the road, सिर्फ रोड का एरिया बताइए पहली चीज। तो रोड का एरिया, तो सबसे पहले तो हमें गिवन क्या है वो लिख लेते हैं। गिवन में हमें लेंथ ऑफ पार्क दिया है, तो length of park is equals to 700 metre. फिर हमें ब्रेड्थ ऑफ पार्क दी है, तो ब्रेड्थ ऑफ पार्क, और ये हमें दी है कितनी, तो ये हमें दी है 300 मीटर। क्लियर? अब हमसे कहा है कि रोड की जो विड्थ है, तो विड्थ ऑफ रोड ये हमें दी है, कितनी दी है, 10 मीटर। क्लियर है? अब देखिए, सिर्फ एरिया ऑफ रोड अगर निकालना है, एरिया ऑफ रोड निकालने के लिए मैं ऐसा कर सकता हूं कि इन वर्टेक्स का पहले तो हम नाम दे लेते हैं। तो एक काम करते हैं, हम ब्लू पेन का यूज कर लेते हैं। ए बी सी डी ये आपका पार्क था, ठीक है। फिर ई और एफ, ठीक है, इस वर्टेक्स को और इस वर्टेक्स को और ये वर्टेक्स, ये वर्टेक्स और ये वर्टेक्स का भी नाम बताना पड़ेगा। तो ई एफ जी एच ये एक रोड है, ठीक है, हॉरिजॉन्टल रोड है। वर्टिकल रोड में मैं कह रहा हूं I J K and L, done. और यहां पे ये जो सेंटर वाला पार्ट है, इन पॉइंट को मैं नाम देता हूं एम एन ओ पी। अब आप देखना मैं कैसे समझा रहा हूं। मैं कहूंगा अगर मुझे एरिया ऑफ रोड कैलकुलेट करना है तो that means मुझे यहां पे area of, area of E F G H, यहां पे मैं इसको क्लियर कर देता हूं, ई एफ जी एच मैं ऐड करना होगा area of ये rectangle I K L J I, तो आई जे के एल कर देते हैं, आई जे के एल, ठीक है, आई जे एल के, ठीक है। तो ऐसे रोड और ऐसे रोड का एडिशन, बट इसमें माइनस करना होगा एक बार एम एन ओ पी को। ऐसा क्यों कर रहा हूं? तो ये चीज मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि इस रोड का जब मैं एरिया ले रहा था तब ये वाला पार्ट एक बार इंक्लूड हो चुका है। दूसरी बार जब मैं इस रोड का लूंगा तो ये पार्ट दोबारा आ रहा है, इस पार्ट को मुझे हटाना पड़ेगा क्योंकि ये रोड का जो पार्ट है ऑलरेडी हॉरिजॉन्टल कैलकुलेशन में एक बार आ चुका था। तो मैं क्या कर रहा हूं, दो बार एडिशन और एक बार माइनस करेंगे area of square M N O P, M N O P, clear है? तो मुझे एरिया ऑफ रोड मिल जाएगा। इस फंडे का हम यहां पे करेंगे यूज। डन है। चलिए देख लेते हैं। तो एरिया ऑफ रोड इज कितना आएगा, तो 10 मल्टीप्लाइड विथ 700, तो ये length multiplied with width of the road added with, ठीक है, ब्रेथ ऑफ द रोड मतलब 300 again multiplied with width of the road is 10 minus square, square है 10 बाय 10 का, तो 10 इंटू 10 का, ये आपको दे देगा आंसर। ये आ जाएगा आपका 7000 प्लस 3000 माइनस 100, और ये वैल्यू आएगी हमारी कितनी, तो 10,000 माइनस 100, तो 10,000, ठीक है, माइनस 100, तो ये वैल्यू आ जाएगी हमारी 9 9, ठीक है, तो 9 और 9 में से एक गया तो 8, ठीक है, ये आ जाएगा 9800। क्लियर, 9800, आ, कितना, तो 10 में से एक गया तो 9 आएगा ना, तो यहाँ पे 99 आएगा, 9900 सेंटीमीटर या मीटर, मीटर, मीटर स्क्वायर, ये एरिया ऑफ रोड निकल आया। ये मेरा आंसर आ गया। तो क्वेश्चन का एक पार्ट हमने कर लिया सॉल्व, दूसरे पार्ट में आ जाइएगा। तो ये कह रहा है find the total area of the road, हो गया। Also find the area of the park excluding cross road. अगर मैं रोड्स के एरिया को हटा दूं तो वो जो बाकी बचा हुआ पार्ट है D I M E, J C G N, L O H B, A K P F, ये जो पार्ट्स हैं इनका एरिया। तो देखिएगा एरिया ऑफ पार्क, ये वैसे मुझे यहाँ पे कैलकुलेट करना चाहिए था, ये मैं कैलकुलेट करके लिख देता हूं। तो एरिया ऑफ पार्क Total area of park length into breadth, मतलब 700 इंटू 300 मीटर स्क्वायर, यही होना चाहिए था, ठीक है। तो ये आ जाता आपका डबल जीरो डबल जीरो और seven into three is twenty one metre square. Clear. अब देखिए area of, area of park कौन सा वाला पूछा, excluding road, excluding road is equals to area of park minus area of road. तो आपको यहां पर जवाब मिल जाएगा। देखिए एरिया ऑफ पार्क था twenty one double zero double zero, ठीक है, फिर माइनस एरिया ऑफ रोड था डबल नाइन डबल जीरो, और ये आंसर आएगा आपका मीटर स्क्वायर में। तो ये सेकंड पार्ट क्वेश्चन में जो पूछ रहे हैं वो आ जाएगा 10 में से 9 गए 1, 9 में से 9 गए 0, ठीक है, और एक ने कैरी दिया होगा तो ये हुआ 0 और 2, तो ये आंसर हमारा आ जाएगा 2 lakh metre square, 2 lakh hundred metre square, जिसकी बात हो रही है, park excluding the cross roads. तो हमने इस क्वेश्चन के दो पार्ट कर लिए हैं सॉल्व। आगे ये बोल रहा है find the area in hectare also. अब आप इस एरिया को हेक्टर में भी निकालिए। What value depict from this type of shape of park construct by the government. अगर गवर्नमेंट इस तरह का पार्क बनाती है तो इससे क्या वैल्यू डिपिक्ट होती है, तो इससे ये वैल्यू डिपिक्ट होती है कि वो ग्रीनरी को बढ़ावा दे रहे हैं। पहली बात, रोड लोगों के आने जाने के लिए पाथ भी बना दिया उन्होंने, लोग गार्डन में घूमने के लिए भी आ सकते हैं, तो यहाँ पे जॉगिंग वॉकिंग, उनको उनकी सेहत का ध्यान है, तो लोगों के चलने के लिए भी पाथ बनाया गया है, ये वैल्यू डिपिक्ट हो रही है। अब यहाँ पे मैं बोला है एरिया को हेक्टर में कैलकुलेट करो, तो देखिएगा कौन से एरिया को बोल रहा है, find the area in hectare also. तो आपने जो जो एरियाज निकाले हैं, जैसे ये आपने रोड का एरिया निकाला, आपने वो एरिया निकाला जो सा विदाउट रोड था, आपने वो एरिया निकाला जो सिर्फ पार्क था, तो ये सब क्योंकि मीटर स्क्वायर में आया है तो आप इसको हेक्टर में दीजिए। मैं वेट करूंगा आपके जवाब का, कमेंट बॉक्स में आप मुझे जवाब दीजिए कि हेक्टर में कैसे कन्वर्ट करेंगे और ये तीनों वैल्यूज हेक्टर में कैसे आएंगी। डन। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 के बाद हम मूव कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर 29, जो कि लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, इसको भी आप वॉच करिए। क्वेश्चन नंबर 29 क्या कह रहा है, तो ये कह रहा है Abhijeet won a singing competition and received 20,000 as a prize money. Abhijeet ने सिंगिंग कंपटीशन को जीता और उसको जीतने पे एक प्राइज मिला है 20,000, ठीक है।
If he saved 30% of it, अब ये कह रहा है कि सबसे पहले तो हमें जो गिवन है हम वो लिख लेते हैं। तो यहाँ पे आएगा सॉल्यूशन, ठीक है। Abhijit, Abhijit got, Abhijit got prize money, कितने की प्राइज मनी मिली है? तो ये उसको मिली है रुपीस ट्वेंटी थाउजेंड, बीस हजार रुपए की उसको प्राइज मनी मिली है। इसमें से उसने सेविंग की है थर्टी परसेंट, तो saving amount is thirty percent of prize money. इससे ये कहना चाह रहा है कि जब मैं बीस हजार का, ट्वेंटी थाउजेंड का थर्टी परसेंट निकालूंगा, क्लियर, तो ये वैल्यू हमारी आ रही है two into three is six and six thousand, clear. तो सिक्स थाउजेंड रुपीज, ये जो आपका जवाब आया है रुपीज सिक्स थाउजेंड, ये उसकी सेविंग्स है आउट ऑफ जो उसने जीता, ठीक है। And it of it and gave one by two of remainder to his parents, और जो उसने सेविंग की है इस सेविंग का वन बाय टू उसने पेरेंट्स को दे दिया, ठीक है। तो इसमें बोल रहा है if he save thirty percent of it and gave one by two of the remainder, ठीक है। ये कह रहा है जो उसने ट्वेंटी परसेंट जीता है, अगर वो उस सॉरी, ट्वेंटी थाउजेंड जो जीता है उस ट्वेंटी थाउजेंड से अगर वो थर्टी परसेंट अपने पास रख लेता है और बचे हुए अमाउंट का, तो रिमेनिंग अमाउंट कितना है ये देख लेते हैं। Remaining amount after saving, remaining amount after saving, तो यहां पर आप देखिएगा उसने जीता है बीस हजार, बीस हजार में से छह हजार उसने अलग कर लिए, तो अब उसके पास बचे हैं फोर्टीन थाउजेंड रुपीस, ये रिमेनिंग अमाउंट है, ठीक है। तो ये रिमेनिंग अमाउंट यहां लिख देते हैं, रिमेनिंग अमाउंट। आगे देखिएगा, रिमेनिंग अमाउंट है उसके पास चौदह हजार रुपए, फोर्टीन थाउजेंड। इस फोर्टीन थाउजेंड में से वो कह रहा है कि वो अपने पेरेंट्स को भी पैसा देगा, कितना, and give one by two of the remainder to his parents, ठीक है, बचे हुए का हाफ पार्ट, तो half part of fourteen thousand rupees give to parents, ऐसा स्टेटमेंट बोला है।
तो इस स्टेटमेंट से हमें ये समझ आया कि फोर्टीन थाउजेंड का आप हाफ कर दो, तो ऐसा करने पे सात हजार रुपये उसने अपने पेरेंट्स को दिया है, रुपीज सेवन थाउजेंड। अब ऐसा करने पे फिर उसके पास रिमेनिंग बचेगा, पेरेंट्स को देने के बाद अभी भी सात हजार उसके पास बचे हैं। ये कह रहा है if Abhijit use three by fourth of the amount of money he had left to buy a guitar, ठीक है। अब remaining amount, remaining amount is rupees seven thousand, इसकी बात हो रही है, ठीक है। तो ये तो वो पेरेंट्स को दे चुका है, यहां पे मैं अंडरलाइन कर देता हूं गिव टू पेरेंट्स, ठीक है। अब इस सात हजार में से उसने गिटार खरीदा, तो परचेज्ड गिटार, परचेज्ड गिटार, और सात हजार का थ्री बाय फोर्थ अमाउंट उसने यूज किया है, तो सेवन थाउजेंड का उसने three by fourth amount use किया और ये निकल के आ रहा है two into two is four, two three times is six, two five times is ten and double zero, ठीक है। और यहाँ पे टू से अगर इसको काटा तो two one times two, two seven times fourteen, two five times ten, zero into three. तो ये गिटार उसने लिया है rupees three into zero is zero, three into five is fifteen, fifteen का five carry one, three into seven is twenty one, twenty two, two ऊपर कैरी और ये आ जाएगा फाइव। पाँच हजार दो सौ पचास का उसने गिटार लिया। क्लियर? अभी भी उसके पास रिमेनिंग बचा है, रिमेनिंग अमाउंट अब कितना बचा है, तो सात हजार में से आप पाँच हजार दो सौ पचास को हटा दो, तो ये आपका गिटार में से अब उसके पास बचा है आ, नौ, नौ में से दो गया तो सात और छः में से पाँच गया तो एक, एक हजार सात सौ पचास रुपये अभी भी उसके पास रिमेनिंग है। अब ये कह रहा है how much money would he have left, तो यही आपका आंसर है, left amount is what seven one thousand seven hundred and fifty rupees. आप देख रहे हो क्वेश्चन पढ़ते पढ़ते आंसर भी आ ही गया। तो रिमेनिंग अमाउंट कितना है, एक हजार सात सौ पचास। What value depict from his distribution, अब जो उसने किया इससे क्या वैल्यू डिपिक्ट हो रही है। तो पहली बात कि वो सिंगिंग बहुत अच्छा करता है इसलिए उसको प्राइज मिला, तो बेस्ट इन सिंगिंग। दूसरा, उसका जो नेचर है वो केयरिंग नेचर है पेरेंट्स को लेके। तीसरा, वो अपनी हॉबी को भी फॉलो कर रहा है। हॉबी में जो जो उसको टूल्स की ज़रूरत है, उसको गिटार की ज़रूरत थी सिंगिंग करने के लिए, तो उसने वो जो खर्चा किया है उसको सेविंग भी करता है। दूसरा, वो एक पार्ट जो है बचे हुए पार्ट का मतलब उसको फाइनेंशियल चीज़ की अच्छी नॉलेज है, उसने अपने सिंगिंग के लिए इंस्ट्रूमेंट्स को भी परचेज किया। तो इस तरीके से ये वैल्यू यहाँ से डिपिक्ट हो रही है अभिजीत के बारे में। चलिए तो बोर्ड फाइनली कर लेते हैं क्लियर, क्वेश्चन हो गया हमारा सॉल्व। सेक्शन डी तक हमने क्वेश्चन नंबर 29 को कर दिया है कंप्लीट। तीन घंटे का टाइम था, हमने तीन घंटे से पहले पेपर कर लिया है सॉल्व, क्लियर। उसके बाद दूसरा 80 मार्क्स का पेपर था, आपने खुद से पूरी उम्मीद करता हूं सॉल्व किया होगा। आपको कितने मार्क्स मिले मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। इसी तरह के अच्छे सवाल और इसी तरह के प्यारे से mock test paper पाने के लिए आप हार्ड कॉपी या E-book को हमसे ले सकते हैं और इसको पाने के लिए आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दी है, आप फॉर्म फिलअप कर दीजिए। जैसे ही आप फॉर्म फिलअप करते हैं तो magnet brains की टीम आपके कांटेक्ट में आके आपको ये सारी हार्ड कॉपीज और ई बुक्स प्रोवाइड कर देंगी। यहाँ पे best quality content best faculties के थ्रू ही आपको डिलीवर किया जाता है। वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Magnet Brains प्लेटफॉर्म एक अकेला ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे आपको 100% फ्री एजुकेशन, पहली चीज। दूसरा, कोई भी कूपन कोड और ये कहूंगा कि किसी भी तरह की सब्सक्रिप्शन फीस तक आपको यहाँ पे पे नहीं करनी है। 100% फ्री एजुकेशन। इसी तरह की और अच्छी वीडियोस पाने के लिए अगर आप कमेंट करते हैं डेफिनेटली उस पर बहुत जल्दी आपको वीडियोस यहाँ पे प्रोवाइड कर दी जाएंगी। चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट mock test paper में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। Bye and take care.